कुट्टु में कभीलों मारों सब जगत यू तोरे ओम्हारा सत गुरु सही समय आयो रे मरगरी गुरु सही समय आयो रे गुरु साब आने वेको ज्यालों का आयो रे मरगरी गुरु सही समय आयो रे ज्यालों के आयो रे नहीं आयो रे ज्यालों कमक्यों के अच्च्च्चत रेलों क्रते ब्लाव रे रेलों क्रते गुरु पर ने भर हुआ आयो रे आओ नहीं जाओं जग में मरू नहीं जन मूरे आओ नहीं जाओं मरू नहीं जन मूरे उम्हाने अमरा पुर्दो मरगियों बतायो रे सत्य गुरु सामाने नेप प्यालो पायो रे दयालू माने नेप प्यालो पायो रे ओम्हाने करी मने वारि मने दोटी मने वारि मने करी मने वारि ओम्हिनायो रे सत्य गुरु सामाने नेप प्यालो पायो रे दयालू माने नेप प्यालो पायो रे गल्हान बाम माने प्यालक रे आया क्लाब से लाधा भुरुरु अड़े सटे तीरत मारा गुरा सारा चरना में अड़े सटे तीरत मारा गुरुजीरे करने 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 मैं तो गीता घीरो ग्याने जंगार नायो रे वेंदो प्रतो गीता दिरो ग्याल गंगा आयो रे शक्त गुरु सामाने बेब ब्रालों कायो रे वयालू माने बेब ब्रालों कायो रे ओम्हाने करे मनवारे वाले जोटी मनवारे वाले करे मनवारे ओम्हाने सक्त गुरु सामाने ब्रेम प्यालों कायो रे दयान वाले ब्रेम प्यालों कायो रे मुल्या महारा सत्य पुरू इम्रत वाण। पुर्या महारा सत्य पुरू इम्रत वाण। पुद्धारा कुद्धि पाणी रापाण। अशी दूर्धारा दूर्ध्माणी रापाण। कर दो कर दो देवनात्य गुरु पूरा मिलियारे देवनात्य गुरु पूरा मिलियारे देवनात्य गुरु पूरा मिलियारे ओ एको राजारे माने चसगायो रे सत गुरु सा माने देवन प्यालो पायो रे देवनात्य गुरु पूरा मिलियारे देवनात्य गुरु पूरा मिलियारे तेम प्यालो पायो रे सब दे प्यालो पायो रे ओ डाटी करमने वार ओ डाटी करमने वार पिलायो रे ओ सकत गुरुसा बाणे तेम प्यालो पायो रे तेम प्यालो पायो रे ओ डाटी करमने वार पिलायो रे ओ रहने करमने वार पिलायो रे अद गुरुसा बाणे तेम प्यालो पायो रे दे आलो माने तेम प्यालो पायो रे और हमारे बीच में राजसान की बहुती मसूर जीनों ने पीतों के माधियम से कहें चाहें बजनों के माधियम से हर जगे अपना रंग जमाया है जी हां रानी रंगिली जी हमारे बीट में पदारी एक बार जोरदार तालियां बजागर करें राजन करें रानी रंगिली जी पुलिस अप्तु गुरु देव की जाहो अभी बहुत से कलाकार हमारे बीच में आने वाले हैं कुछ पदारे हैं कुछ रस्ते में हैं कुछ रवना हुए हैं राजस्तान के उद्गोष्णा के माधियम से जिनोंने पूरे समुचे राजस्तान भर में बातसाहत हासिल की है गुरुवर ओम जी आचारे साब हमारे बीच में उपस्तिते विराजमान हैं एक बार जोरदार तालियां बजा करके अभिवादर करें ओम जी आचारे साब का गुरु महमा हुई गणपती बनना हुई और आगे की कड़ी में जो भी भजनगायक आयोए हैं सबकी हादरी इस मंच पर होगी जीवन में गुरु नहीं तो जीवन शुरू नहीं लगबक सभी गुरु मुखी लोग विराजमान हैं कुछ लोग पढ़ने लिखने के बाद में कहते हैं कि गुरु क्या आउसकता क्या है किताबे हम पढ़ सकते हैं और गुरु मराज जो भी ज्यान देंगे वो किताबों से देंगे लेकिन उन पड़े लिखे लोगों से ये कहना चाहूंगा कि पुस्तक खाली पुस्तक है पुस्क का मतलब धक्का देना पुस्तक खाली पुस्तक है लेकिन गुरु मराज की पॉंच उस तक है इसलिए जीवन में गुरु होने जरूरी है गुरु महिमा होई आप सभी के बीच में आगे की कड़ी में जैसा आदेश जो भी कलाकार पदा रहे हैं सभी की हाधरी कि हमारे बीच में तकत सिंग जी पदा रहे हैं भजन का एक तकत सिंग जी से निवेदन की मुमंच पर आएं और अपनी हाधरी लगाएं एक बार जोड़दार तालियां बजाएं तकत सिंग जी के लिए जैंगा कि झाल प्रश बार जोड़दा शालियां तकत सिंग जब जी जी के लिएे जी के लिए जी के लिए शेपर दो में जी जी के लिए जी कैने हालरे आपनी हैं कर दिर act कर दो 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 दो, भाल आ जो दो दो. कर दो, कर दो, दो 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 दो, और आद है? कर दो यह जो भी लोग पीछे खड़ें उनसे निवेदने कि आप लोग आगया करके अपना इस्तान ग्रहन करें है हेलो बहुती सुन्दर आयो जन आप सभी के भीच में है राजे इस्त्रिये भीष्म पितामा संगीत रतनावाड अंतराष्टिये ख्याति प्राप्त लोग कलाकार संत चर्णा अनुरागी गोलो कवासी माली चमरलाल जी गहलोत की श्मरती में ये दूसरा वर्ष है विसाल भजन संध्या एवं भीष्म पितामा संगीत रतन अचीवमेंट संगीत पुरुशकार आयो जन हमारे राजेस्तान के जितने भी कलाकार हैं जिन्होंने चाए हासिय के माध्यम से राजेस्तान का नाम रोशन किया हो चाए भजनों के माध्यम से चाए लोग गीतों के माध्यम से तो हमारे माली चमरलाल जी के हलोत के सुकुत्र हैमंत भाई के हलोत जिनने हम मिट्टू भाई के नाम से भी जानते हैं और आपने माली चमरलाल जी के नक्षे कदम चलने का फैसला किया और जिस तरह से कलाकारों को माली चमरलाल जी के हलोत ने आगे बढ़ाया जो भी कोई उनके पास आया आज समुचे राजस्तान बर में उस कलाकार का नाम है तो ये हमारे मिट्टू भाई ने भी एक फैसला लिया है कि जैसे प तख्यार जी से लाल सिंग जी राव भी पदा रहे हैं लक्षमी कान जी ताजसान के बहुत हैं संहित का भी हमारे में पदा रहें उनका भी अभिवाधन और भी जगधिश भाई परजापत हास एक लाकार कालो राम जी पर जापति दुर्गा जी परिहार सभी का कि मात्पिता गुरुदेव कि स्वनातन धर्म कि कि अ है नड़िता गुर्म कि अ है नड़िता है लाल लंगोटा हद बन्या और मुख में नागर पाँ लंका में वानर चले शिरिय जनी सुत हनुमा ए अजनी रो जायो ए पवन हुले रायो बिडलो यो ठायो राजारा मेरो अजनी रो जायो बिडलो यो ठायो राजारा मेरो अजनी रो बिडलो यो ठायो राजारा मेरो रे अरे पविडलो यो ठायो राजारा मेरो बात्य पाना रो ए फिडलो बना यो भई भरी शबा मेरो राजो रे ए ए ए ए ए ए ए ए इनन पिडलो यो ठायो राजारा मेरो ए कोई नहीं जेलियो हनुमत हाजरे ओ रो रे आँ बिडलो यो ठायो राजारा मेरो राजारा मेरो लाजारा मेरो आकरी भिलकारी उतक यो साकरे पन गट असन लगायो रे आरे पन गट असन लगायो रे आरे पन गट असन लगायो रे एप मानी दिरी पनी यार आरे बोली भाई पोन दिना वरे आयो रे आतिन रे जे शरी सीता कई जे शियारो संदे फोई लायो रे रे यारे गट झासे लाद वार मानpes बट लें आरे बोली भाई एट पोई ए इतरी बाते ए सुनी हनूमत ने खूद बात में आयो रे आरे जिनरे डाल निज ए बेटी सीका जाय मुदरी ठिक काई रे ए जाय मुदरी ठिक काई रे आरे जाय मुदरी रे ठिक काई रे जेक मुदरी ने आरे जुल्वन लाकी वाई पोन जिनरे लायो रे आरे जाय मुदरी रे जाय मुदरी रे जाय मुदरी रे आरे जाय मुदरी रे जाय मुदरी रे जाय मुदरी रे हमारे बीच में बारी बारी एक एक कलाकार पहुच रहे हैं मैं चाहूंगा ग्यालोत परिवार की और से आपका सौगत अभिननन करता हूं हमारे बीच में बिलवडा की दर्ति से जन्हाने पूरे हिंदुस्तान में अपना नाम कमाया ऐसी अधाकारा बैन राणी रंगीली हमारे बीच में पदा रहे हैं मैं थिए जृत्पुर के शिए राणा र Ε घंदरर अरोड़ी पदने मैं देख रहा हूं आपका भी सोगत अभिननन मियो। को चाह के नाम से पूरे राजस्तान में औप अपना पर्चम लाया आधन यह बिंदा जी बिन लाज़त्तान शिदान पुर में मैं पदारी आपका सौगत अविन दन और जयेएम रिकोर्डिंग इस्टूडियो से आदर निया गणेज जी सोलंकी पदार है आपका भी मैं सौगत अविन दन करता हूं मैं देख रहा हूं कि आदर निया सेनियर कलाकार के बीच में हमारे बीच में लाल सिंग जी पदार है आपका भी मैं गयलोत परिवार के और से सौगत अविन दन करता हूं आगे की मंच की बागडोर चंदन सिंग जी राजपरोही जैस रिदम जैस रिदम एक बार भाव और प्रेम से बोले जैस रिदम केवल आगे बैठे लोग जरूर मेरे उत्तर का पड़ती उत्तर दे रहे हैं लेकिन जो पीछे बैठे हैं उनसे मेरा निविदन रहेगा कि इससे प्यारा नाम दुनिया में और कोई नहीं है एक बार सभी लोग भाव और प्रेम से बोले जैस रिराम माशार्दे को बंदन करता हूँ इस अज्ञानता रुपी अंधेरे से ज्ञान रुपी प्रकाश्ट में ले जाने वाले स्री सद्गुरुदेव भगवान के पावन पुनी चर्णों को बंदन करते वे अखिल ब्रमांड के अधीपती सत्य सनातन धरम का आधार हमारे रोम और कण में बसने वाले रगुकुल्स रोमणी मरियादा पुरुशोतम प्रभु स्री राम के पावन पुनी चर्णों को कोट कोट बंदन करते वे स्री हनुमान जी महराज को बंदन करता हूँ और जोदपुर की सांस्कृतिक धार्मिक आध्यात्मिक और भक्ती संगीत की उस अभा को संपूर्ण विस्व तक पहुचाने वाले अमर कराकार मारी छमरलाल जी के हलोज की पावन और पुन्य स्मर्ती में आज के दिव्य सत्संग का आयोजन आप सभी के समक्ष आयोजित किया गया है और उनी के नाम से एक अवार्ड राजिस्त्रे भिस्म पिता महा संगीत रत्न अवार्ड जिसका आगाज आज होने जा रहा है और पूरे राजस्तान के मंच को सुसजित करने वाले अनेक मुर्धन निकलाकार भजन गायक और मंच से जुड़ेवे अनेक बड़ी बड़ी हस्तियों का आज जोधपुर में पावन दिवी आगमन हुआ है या होने वाला है एक बार मैं आप सभी का सुरिनगरी जोधपुर की और से और हमारे मर्दर फिल्म और रिकॉर्डिंग स्टूडियो जिसके निर्देशक हिमंत गहलोज जी और उनके पूरे परिवार की और से मैं आप सब का रदे से बहुत स्वागत और अभेहंदन करता हूँ सुरिनगरी जोधपुर की धर्ती राजस्तान की संस्कृतिक राजदानी है नियाई के श्यत्र में भी जोधपुर का लोहापुरी दुनिया मानती है जा संस्कृति हो जा नियाई हो जा भक्ती हो जा सौर्य हो वहाँ से केवल हीरे ही निकल सकते हैं क्योंकि राव जोधा ने जिसे जगमक किया राव जोधा ने जिसे जगमक किया वो जिंदा निसानी देखिये और सूर्य सबसे पहले आकर चुमता ये सूर्य की महरबानी देखिए जिस मरुधरा को जिस छित्तर के पत्थर को भगवान सूर्य देव भी सबसे पहले प्रडाम करने आते हैं वो माटी सूर्य नगरी जोदपूर की पावन और दिव्व माटी हैं और उसी माटी में उस लाल का पूरी दुनिया में एक अलग आयाम था एक अलग मुकाम था एक अलग पहचान थी और आईए उस पहचान को सिरोधारे करते वे उनको सलाम करने के लिए आज आप सब लोग पधारे हैं मैं चाहूँगा एक बार सूर्य नगरी जोद्पूर की जनता आप सभी कलाकार बंधों का जोरदार तालिया मजाकर आप सब लोग बंदन करें अभिनंदन करें मेरे सामने जितने भी कलाकार बैठें परमादर निये ओम आचारिय जी सजन सिंग जी कहलोत और मिवार से राणी रंगिली जी हमारे हासी की विदा से जुड़े वे बहुत सारे लोग जिनने आप कागू के नाम से जानते हैं साथ ही स्री जगदीज जी प्रजापती बहुत पुराने हासी अकलाकार और समस्त भजन गायकों की पावन और पुर्णे उपस्तिती में आप सब की गौरव मैं उपस्तिती में आईए आज के संगीत की संध्या को मैं आप सब की विचमा आगे बढ़ाने जा रहा हूं और मेरा निविदन रहेगा चलिए अगले कलाकार के रुप में आप सबी के विचमा आमंत्रित करने जा रहा हूं स्रीमान राजुजी राठोड जो पाली से पधारे हैं एक बार मैं चौंगा उनका जोरदार तालिया मजाकर आप सब लोग वंदन करें और एक बार कुना मेरे सामने भिश्म पितावा जिनके साथ इनकी भी पारी शुरू हुई थी परम सम्मानिय काड़ुराम जी प्रजापती बैठें आपके चरणों में कोटी कोटी प्रणाम और भी किसी सज्जन का नाम मैं न ले पाऊं तो मैं भी आप किसे शेत्र से हूँ इसलिए जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा हम धीरे धीरे आज के सकारकम तो उस मुकाम तक पहुंचाएंगे क्योंकि भाव से स्विकार करता हूँ और आप सभी को सलाम करता हूँ और जैसी दिकसा दी हैं मेरे गुरु दाताने आप सब को प्रणाम करता हूँ एक बार जोड़दार तालिया में जाकर आप सब लोग वंदन करें आईए मर्दोर फिल्म एन रिकॉर्डिंग स्टूडियो मारी छावरलाल जी गहलोत की सरधानजली के निमित राज्य इस्तरे भिस्म पितामा संगीत रत्ना आवोड की इस खुल्पसरत साम में स्रिमान राजुजी रा ठोड़ पाली से बुलु संकर वहवान की आरी ओ आरी ओ आरी ओ शीव समान दाता नही निभी पते विदार निहारी लग्या मोरी राकियो शीवनन्दी के अश्यवार आगे लगी अश्यमान में ने जूर जूर पड़े अंगर संतनी होता संतनी होता जगत में तो जड़े जातो संचार आये संकर भगवान की वंदन आये अरी कुण जी लाया तुम्बडा अरी कुण जी तो लाया तुम्बडाने गुण जी तो ना गिर्वे कुण जी तो लाया तुम्बडा अरी कुण जी तो लाया तुम्बडा अरी कुण जी तो ना गिर्वे कुण जी तो लाया तुम्बडा अरी कुण जी तो ना गिर्वे कुण जी तो लाया तुम्बडा अरी कुण जी तो ना गिर्वे जी तो लाया तो नगिर्वे अधे बवाडू उतुम्बडाते पत्मी न गिल्वेद अधे बवाडू उतुम्बडाते पत्मी न गिल्वेद अरे पत्मोडे बवाडू संतारीय मर्वे पत्मोडे बवाडू संतारीय मर्वे हुआ काखे ने पवाडू वक्रन वेडा हा ची छमिन गिरिवेल पागे पवाडू तुम्बेडा पागे चमिन गिरिवेल आये बगनों मेव बाडू संतारीया परवेल के तो पूप है बपया भागे दो चमिन गिरिवेल झाये बगनों मेक कäre टाक्ष्ण। दिड़ती रही चात मुणबडा में दिड़ती ना गर्वे अरे तीन पीही चावा संतारी या मर्वे अरे खीचुरही चात मुणबडा में दिड़ती ना गर्वे अरे खीचुरही चात मुणबडा में दिड़ती ना गर्वे अरे सब गाती ही चावा संतारी या मर्वे अरे सब गाती ही चावा संतारी या मर्वे अरे अरे या मुणब्लोगी चावा बमार्वे सूकन लागा तुम मिला कल मीजे न गिर्वेल अरे शूकन लागा तुम मिला कल मीजे न गिर्वेल आरे भू बढ़िया कादरे संतारीया मरवे आरे भू बढ़िया कादरे संतारीया मरवे डाड़ झाले न तुम इस शाइनि न जाइन लागा तुम मिला रट्षाटी न दोड़िया जाजा भरत री जीनती में सोश लबाशी पिलाए जाजा भरत री जीनती में सोश लबाशी पिलाए आरे आमर तो वे जोरे संतारी आमर है आरे खुल्ची तो लाया तुम्बडा ले खुल्ची न गृवेट अरे तुम्हें तीला यारे संतारी आमर ले शंतारी आमर ले शंतारी आमर ले जेवलो संक्रे भगवाने की सभी भग्तों की जाओं एक बार राजंदर राठोड़ जी के लिए जोड़दार तालिया बजाकर आप लोग इनका धन्यवाद करें वैसे जो पीछे लोग खड़ें वो बैठ सकते हैं खूब बहतरी व्यवस्ता है अभी तो आपका हो सकता है बैठने के लिए नंबर आए अच्छा भईया लाइट वाले भईया ये पब्लिक के सामने लाइट कम कर दो थो लिए ओम जी जनता हैं तो हम है उनके बिना हमारा कोई अस्तित्व नहीं है ये स्टेज की नहीं करनी पब्लिक वाली करनी है हाँ ठीक है चलिए आपकी हर बात मानी जाएगी लेकिन आपको इसे मेरा हाध जोड के विनमर निविदन रहेगा देखे हम भगती संगीत में आए हैं भगवान को हम क्या दे सकते हैं जो पूरी दुनिया को चलाता है उस परमात्मा को हम क्या दे सकते हैं एक सुन्दर मन इसके अलावा हमारे पास उसको देने के लिए कुछ भी नहीं है क क्योंकि सारे जगत को देने वाले तुझको क्या चढ़ाओं मैं और जिसके नाम से आये खुश्वू उसको क्या फूल चढ़ाओं मैं और वो तेरते तेरते डूब गए जिनको खुद पर गुमान था और वो डूबते डूबते तेर गे जिस पर तूम महरवान था तो जो भी होता है बस उस परमात्मा की कृपा से होता है तो आज हमें परमात्मा की करपा से सफसंग मिली है तो आईए मारित छमरलाल जी के हलोत और मर्दर फिल्म एंड रिकोर्डिंग के इस पावन मंच के उपर उनकी पावन इस मर्ती में आज ऐसे विसेश जिनोंने कई वरसों ते अपनी पूरे जीवन में राजस्तान की कला संगीत और संस्कृति को बहुत कुछ दिया हैं उनका आज मान सम्मान और बहुमान होगा आईए प्रस्तूति के लिए मैं बुलाना चाहूंगा अगले क्रम में स्रीमान प्रकाश दादीच जी वो पधारे और अपने भजन के माध्यम से आज की संगीत संध्या को आगे बढ़ाएं प्रकाश जी दादीच हमारे बीच में बीकानेर से स्री भवार अली जी एक बार मैं चाहूंगा उनका भी जोर्दा तालिया बजाकर आप सब लोग बंदन करें स्री प्यारे लाल जी आपका भी राजस्तानी कला और संगीत के इस पावन मंच के उपर बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है आईये आप सभी के समक्स प्रकाश दादीच जी अगलो काफी संक्या में भक्त लोग विराज मानों सभी से निवदन करता हूं जैक किरणों को सविशन लगावें बहुती सुंदर वक्तिक आयोजन आज किया गया है मरुदर फिल्म से ने स्टूडियो दुवारा जोरदार तालियों सभी वादन करें सभी लोग बलिसत्त गुरु कि चेतावनी पत के साथ में आज कि इस भक्ति को आगे बढ़ा रहा हूं सत्त गुरु मेरा बाणियार बिन जिकरें व्योपार ओ जी बिन डांडी बिन ताकडी गुरु तोल दिया संसार ओ मेलो संसार को जट आवन जावन रीरी एसी करनी कर चलो थार दुनिया गावेगी बहरु संकर जी महाराज अपने इस भजन में करते हैं ओ मेलो संसार को जटे आवन जावन रीरी एसी करनी कर चलो कि दुनिया गावे धारा सबी लोग कहा दीजिए दुनिया गावे धारा गीत अरे कंचन वाली का या ओ से लानी आपा पावना कंचन वाली का या जी से लानी आपा पावना विरा एक दिन जावाला के बाचा नहीं आवाला कि दिन जावाला दे पाचा नहीं आवाला जावाला देखे देखे देहे आप पावना फिरा एक दिन जावाला एपाचा नहीं आवाला आप दोखना नहीं ए बोलो बोलो अमीनित्यो, वानीनी मुखेडासु ए बोलो बोलो अमीनित्यो, वानीनी मुखेडासु आजो गुलावाली पर मली छोड़ी अमरी होई जावाया कर तंचनवादी का आया ओ सेलानी आपा पामिना कर तंचनवादी का आया ओ सेलानी आपा पामिना भीडा ये तिने का आपा ये पाचा नहीं आपाला तिने जापाला ये पाचा नहीं आपाला लौड़ी हो आपाला ये श्याffर सेलानी आपाला र्भाया नहीं आपाला सर्भात जिए जापाल इंपान 550 इंजे उनको, आपाला पर लेना वे तो लेना वे तो लेना वे तो ले लो ले लावा इनि हाँ सुखे कर लो भलाई वालो का जगती जसी पावो लाव सुखे कर लो भलाई वालो का जगती जसी पावो लाव एक कंचनवादी का आया ओ ले लाणी आप पावना कंचनवादी का आया जी दे लाणी आप पावना विरा एक दिन जावाला दे बाचा नहीं आप पावना एक दिन जावाला दे पाचा नहीं आप पावना में टिन जावना उनाप लाण cकैन देम चारत Woo हालो आप में आया एक भावना पावना देमा अरी मिली नावेतो, ये मिली नावेतो मिली लो, ये जगतिवा मिले खाशुँद। अरी मिली नावेतो मिली लो, ये जगतिवा मिली खाशुद। अरी मिली खाशुद। अरी मिली खाशुद। एक दिन जावाला, ते पाचा नहीं आपाला। अरी मिली खाशुद। जोका हवा का पानी का देला जोका हवा का पानी का देला पिले मेरे जाता जो अखीला हो पिर अखीला ही रहेजाना है आदमी मुसाफिर है आता है जाता है आपने जाते रस्ते में जादे छोरी जाता है आदमी मुसाफिर है आता है जाता है आपने जाते रस्ते में जादे छोरी जाता है पेकाना वेतो गालो मी गुरुजी वाला गीरी तडे राया पेकाना वेतो गालो मी गुरुजी वाला गीरी तडे राया भेरभ भजमन दा अमरी पधिता बाला वे अंचलवाणी काया ओ सेलानी आपापाणा वे अंचलवाणी काया ओ सेलानी आपापाणा मैं भजन सक्ति का भक्ति का कारिकम तो मैं चाओंगा एक बार सभी कलाकार बंदों का जोड़दा तालिया बजाकर आप लोग बंदन करें और ये पूरा कारिकम मरुदर फिल्म के उपर और SMS वीडियो इन दोनों के उपर लाइव टेली का स्टोरा है हमारे ओम जी देवडा और उनकी पूरी टीम इसे कवर कर रही है और एक बार मैं चाओंगा स्री हेमंत गहलोच जी स्री सुनील गहलोच जी और स्री जीतेंदर गहलोच जी के लिए एक बार जोड़दा तालिया बजाएं कि उन्होंने मारी चंवरलाज जी तो क्या सक्सियत थे ये आप भी जानते हैं हम भी जानते हैं लेकिन उस उस बात को जिंदा रखने के लिए हर वर्स ये जो आयोजन हो रहा है इसके लिए तीनों भाईयों का एक बार जोड़दा तालिया बजाकर धन्यवाद करें स्री हेमंत गहलोज जी सुनिल जी गहलोज और जीतंदर गहलोज जी क्यूंकि एक सक्स को बनने में नौ मैंने लगते हैं लेकिन एक सक्सियत को बनने में पूरी उम्र लग जाती है और माली चंवरलाज जी ने पूरी उम्र अपनी सक्सियत को उस तरीके से आगे बढ़ाया कि आज दुनिया उनको बिस्म पिताक मा के नाम से सलाम करती हैं एक बार मैं चाहूँगा जोरदा तालिया मजा करो उनके लिए बंदन करें और आईए अब मैं प्यारे लाल जी से निवेदन करूँगा कि वे मंच को पर पधा रहे हैं इन्होंने पिछली बार भी मारि चमरलाल जी के हलोत के उपर भजन लिखे लाए थे गाया था और इस बार भी ऐसी प्रस्तुतियाब के बीच में होने जा रही हैं तो मैं प्यारे लाल जी से निवेदन करना चाहूँगा कि वे मंच को पर पधा रहे हैं कि समय की थोड़ी सी आप सब लोग अपने आपको अनुसासन में ढालके प्रस्तुति देंगे ताकि सभी को इस मंच के उपर गाने का आउसर मिले और समय पर हम सब का मान सम्मान और बहुमान करा पाएं तो सीधे सीधे ही आप लोग भजन के माध्यम से जोडेंगे कि चलिए यह बजन कल इन ने रिकॉर्ड किया है इस बजन को जो रिकॉर्डिंग कल हुई है मरु धर रोमान बढ़ाए गया धोरा धरती में नाम कमाए गया मारक्षा मरे लारी वे तो लेखन और गायन रोग ने चलिए अभी जो आवाज आपने रिकॉर्डिंग में सुरी वही आवाज मंच के उपर प्यारे लाज जी है हाले सरवपर्थम चमरलाल जी मालिके चर्णों में मेरा कोटी कोटी नमन कोटी कोटी प्रणाम और यहां पधारे वे जितने भी हमारे कलाकार भाई और जितने भी सुनने वाले उनको मेरा कोटी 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 नमन कोटी कोटी प्रणाम और यह दूसरा साल है कि चमरलाल जी साब के लिए भजन लिखने का और गाने का मुझे सुबागे मिलता है इसके लिए मैं हमारे हमंद भाई साब को बहुत धन्यवाद देता हूँ कि यह शुबावसर मुझे मिलता है दिल से उनका वक्षुत्रिया और मैं आपसे यह प्रात्ना करता हूँ कि एक बार हमारे हमंद भाई के लिए जोड़दार तालिया हुआ जोड़दार को नहीं जोद फुरा आदमी आपे जोड़दार थेट गंबई तक जाने ची यह जोड़दार तालिया बज़व अब दम यह बात कर दोड़दार तक जोड़दार थे बात हुआ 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 है ओ मर्धर रोमान बढ़ाए गया ओ मर्धर में जोत जगाए गया मर्धर रोमान बढ़ाए गया धोरा धरती में नाम कमाए गया मारचावर लाल जी मनी ओ जह शोभा सब सून्यारी ओ मारचावर लाल जी मनी ओ जह शोभा सब सून्यारी वे तो लेखन और गायन रो सबने ग्यान दियो नए नए कला कारा ने मंच महान दियो ओ मर्धर रोमान बढ़ाए गया धोरा धरती में नाम कमाए गया मिधी मिधी ताली मिधी हो ओ नानाने में चनल्या जाया में तुम्र धर्य मन भाया ओना नाने में जन्द्या जाया में तो मर धर्य मन भाया जद भी चिड़ सूँ भी मिलता पे तो हस के भूल जूँ खिलता ओ पे तो हस के भूल जूँ खिलता ओ कदे दिल ना किरो दुखाता वे गड़ सबने अपने लगाता वे ओ मारा चाहूर लाल जी मनी ओ जाही शोभा सब सून्यारी ओ वे तो लेठन और कायन रो सबने गान दियो नए नए कलाकारा ने मन शिमान दियो ओ मर धर रो मान बढ़ाय गया धोरा धरती में नाम कमाए गया अन्हद माई बढ़ादा बढ़ाय गान है चोरा टूम्ह लोग्क भाटबस्टी लोगर सुटाटी वे खोरादी भीडिला गड़ादी हान दियो बढ़ाय जीदे बढ़ादी वे खिदक चेमान है बढ़ादीन यह जो अंत्रा मैंने लिखा यह एक वित्म अकिकत बात है कि मैं नहीं रहता हूँ हैमन भाज साब के मकान में तो जहां में शादियां होती है तो शावनलाज जी के घीत बस्ते है जिदर भी देखो उन्हें की कैसिट बस्ती है जिसमें हमारी बड़ी दिदी कुशल बारट जी ने गाया हमारे सुमू जी ने गाया ओ वारगीत लिजोडा जग में भाई आज भी सगला गावे ओ भाई आज भी सगला गावे वारगीत लिजोडा जग में गागा कर नाम कमावे ओ जद खिणरे घर में भ्याव मंडे तो छावर लाल जीरा कीत बजे ओ मारा चावर लाल जी माणी ओ जारी शोभा सब सुम्यारी वे तो लेखन पर काएन रो सब ने गान दियो तो नए नए कला कारा ने मन्श महान दियो ओ मर भर रो मान बढ़ाए गया धोरा भरती में नाम कमाए गया लाल जाए गया ओ ये तो देश विदेशा जाता सच्छी घोडी रो निर्थ दिखाता वे तो देश विदेशा जाता सच्छी घोडी रो निर्थ दिखाता अब बुणी कला महनत सूँ चठे जाता बेशा जाता वो चठे जाता बेशा जाता प्यारे छवर जी आने नमन करे ओ प्यारे छवर जी आने नमन करे ओ जाहे शोभा सब सून्यारी ओ मारा शमर लाल जी मानी जाहे शोभा सब सून्यारी ये तो लेखन और गाएन रो कब ने ग्यान दियो नए नए जला तारा ने मन शमान दियो ओ मर धर रो मान बढाए गया धोरा भरती में नम कमाए गया कि अची को भीज नहीं ओ मनना शमान बढाए kim कि एक बार जोरदार चाहुड लान जी के लिए ताली हुजाएए जोरदार दिल से कि जैह हो कि क्या बात है कि देखे कि कुछ बात ऐसी होती है जिसके बाद ये समझ नहीं आता कि बोले क्या जिस भजन की प्रसुती आपने मारी चमरलाज जी के बारे में दी है और जिस तरीके से आपने गाया है मैं तो केवल इतना निवजन करना चाहूँगा कि जर्रों में रह गुजर के जर्रों में रह गुजर के चमक छोड जाओंगा जर्रों में रह गुजर के चमक छोड जाओंगा और मैं मेरी आवाज को दूरतलक छोड जाओंगा अरे खामोसियों की मौत गवारा नहीं है मुझे सीसा हूं तोट भी गया तो घंक छोड जाओंगा तो मारी चमरलाज जी की जो घंक थी वो इस भजन के माद्यम से आपने सुनी मैं चाहूँगा एक बार जोरदात तालिया मजाकर इनका धन्यवाद करें देखिए सामने महेंदर सिंग जी पमार बैठें ओ माचारे जी बैठें मारी चमरलाल जी कहलो जिनका ये जो राजस्तानी कला और संस्कृति का जीवन है वो कच्ची घोडी से आरंब हुआ और कच्ची घोडी आजकल बहुत सारे कलाकार कच्ची घोडी कर रहे हैं लेकिन उनकी कच्ची घोडी में थोड़ा कुछ अलग था एक तो कच्ची घोडी के माध्यम से उन्होंने अनेक देशों की यात्राएं की और सबसे बड़ी बात जैसे हम कलाकार लोग रात को जागरन करके सुबज घर जाके सो जाते हैं फिर घर से बार तभी निकलते हैं जब दूसरा कारिकम हो लेकिन माली छमरलाज जी वो सक्सियत नहीं थी वो हमेशा जोदपुर में कोई सक्सियत आई चाए वो राजनिती से जुड़ी हैं चाए वो अध्यात्म से जुड़ी हैं चाए वो संस्कृति से जुड़ी हैं या किसी अन्य शेतर से माली छमरलाज जी उसके पास जाते उससे मिलते राजस्तान की कला और संस्कृति का परिचे देते खुद का परिचे देते, अपनी कला का परिचे देते, इस तरह से हिंदूस्तान के अनेग लोगों के दिलों में राजस्तान की कला और संस्कृति को उन्होंने पहुँचाया, क्योंकि मारवाडिम कहनी, बोले जिना, भूमबडाई भिके, अनी बोले उना चीना ही पडिया र और सबसे बड़ी बात, कि वो हमेशा सिर्फे साफा रखते थे, और कलाकानों की जो पैचान होती इन डगली, वो हमेशा उनके सरीर पर रहती थी, और मुझे याद है, एक साथ में अलबम रखते थे, कि उन्होंने आज तक जीवन में क्या क्या किया, और राजस्तान का घी और वो अपना लिखावा भजन उसको देते, कि तुँ ये भजन का तेरा भी इस दुनिया में नाम हो जाएगा, याने अनेक कलाकारों को मंच उन्होंने दिया, अनेक भजन उन्होंने लिख कर दिये, और सदेव 24 घंटे सक्रे रहने वाले थे, इसलिए आज मारी छमरलाल गेरलोत ने राजस्तान की कला और संस्कृति को पूरी दुनिया में पहुंचाया है, तो मैं चाहूंगा एक बार उनके लिए जोड़ दाल तालिया में जाएं, और एक दर्द की बात बताता हूँ आपको, कलाकार भुरा नहीं माने तो, आज कल गया कलाकार कई डांगडी जागरन में चले जाते हैं न, तो बुजर्गों के ओर से फरमाईस आती हैं कि गंगा लावनी गाओ, अब बहुत सारे कलाकार वो याद नहीं है, स्वभावी कहें, तो माली छामरलाल जी एक भजन बना के गए, बहुत सारे कलाकार वो भजन गाकर अनेक डांगडी रात के जागरन में सामने वाली पबली को खुश कर दें थे कि मैंने गंगा लावनी गादी, तो वो सक्सियत थी माली छामरलाल जी गहलोत, तो मैं चाहूँगा उनके लिए एक बार जोड़दात तालिया मजाकर आप लोग वंदन करें, क्योंकि बारिस में अपने पाउं क्यों ढ सुनते हो, बारिस में हमारे बीच में स्री गजंदर जी राव, स्रीमान स्याम जी पालिवाल, एक बार मैं चाहूँगा दोनों का जोड़दात तालिया मजाकर वंदन करें, स्री राजु जी माली बालोतरा से और अंकित बावु अंकित साउंड से, एक बार इन सभी का और अली जी को आपके बीच में मंच पर आमंत्रित कर रहा हूं, हमारे बीच में बाबा रामदेव सेवा संस्तान से, जिन्होंने 365 दिन लगातार भजन संद्या कराने का संकल्प लिया और उसको किर्यानवित भी कर रहे हैं, ऐसे स्रीमान करण सिंग जी राठोड, मैं चाह भी कानेर से भमर अली जी स्री अनिल देवडा जी हमारे बीच में पधारे हैं, नचमगान का अभी एक बार जोड़ा तालिया वजा कर आप सब लोग बंदन करें, और स्रीमान महंदर सिंगी राठोड, पाली से हमारे बीच में पधार चुके हैं, उनका भी इस मंच के उपर बहुत स्वागत और अभिननन्दन है, स्री महंदर सिंगी राठोड, पाविया, विराजमान सरसंग में उपस्ति सभी भक्त जनों को, सभी सीनियर कलाकारों को मैं भवर अली सत्सत्नमन करता हूं, हमारे गुरुबर चमरलाल जी के चरणों में सससत्नमन करते हुए, दो शब्द सरदांजली सुरूप में अपनी वाड़ी से कह रहा हूं, ज़्यादा समय ना देते हुए, तोड़ा फ्लूट, बढ़ाए, फ्लूट का वर्लिम करिए इस तेट पर, हलो, और मैं जो मेरा जोन है, मैं सुफियाना सरदांजली सुरूप में एक हमारे गुरुवर चमरलाल जी मारी के चरणों में अर्पित कर रहा हूं, यह मैंने भी खूब आशिरवाद लिया है गुरुजी का, हलो, की बोड़ बाले भीया, थोड़ा कोड रोकर बदाव। ब्रसत्त गुरुदीन दया लिकी का दीओ बालेओ आये भी है गुरुग में ठीक चरह में आये भीए के गुरुग्रुग। चमरलाजी के लिए ये बेरी तरफशे है दे आए तूरी का योँ पर देशी मुरे नई आए दाल्दावाली अश्टिना तूझे बुलाए और आए ये ये पूरे ये जो कलाकार परिवार है वो मेरे सामने राजिस्तान की बड़ी महान हस्तियां विराजमान है मंच शिरोमणी ओम जी आचारे साथ के चर्णों में नवन करते हुए मेंदर सिंग जी राठोर सहब कालूराम जी परदापती शाम जी गजंदर भाई और बड़ाई ये मेरा बड़ा परिवार है उन सब के हमारे मेंदर सिंग जी पमार सहब तो ये सब छवरलाजी माली को प्रेम करने वाले हैं तो हम सभी क्या कहते हैं किसे दा किसे दा आव ना परिदिस जावे विछोडा ना किसे दि दि पेस दा आवे वो स्वनुएक पन चैन ना वे स्वनुएक पन चैन ना वे गुरुवर तेरे बिना गुरुवर तेरे बिना वान टू थी श्टार्ट पुड़ा वेकम दो आये मोत इन कमला डुब डुब जावे इन कमला डुब डुब जावे गुरुवर तेरे बिना गुरुवर तेरे बिना समुएक पन चैन ना वे समुएक पन चैन ना वे गुरुवर तेरे बिना गुरुवर तेरे बिना जामाद राड़ी जाई बोना साफ्रीम कर दो दो आपी गए आपी गए यादे छोडी इंदिजार में अख्षियानी गोडी इक फल ते बिमाई दे गुरुबर ते बिमाई गुरुबर ते बिमाई यादे बिमाई इंदिए लादे गुपे लादे कितन भी प्यासा मन भी प्यासा तेनु कोड बुलावेगा तू आवेती जानना देवा जावेती मल जावा सदकले आती दिन रयो लदिना गुरुवरी तेरे बिना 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 चलिए बहुत संसित में बस उन तक अपनी बात इन्हों ने पहुंचाई एक बार मैं पुना आपका जोरदात तालियों से धन्यवाद करना चाहूंगा हमारे बीच में पाली से स्री रमेश माली जी एक बार मैं चाहूंगा इनका भी पुरजोर तालिया बजा कर आप सब लोग स्वागत करें अभिनंदन करें हमारे जोदपुर से ही स्री राम कि सोरजी दाधीच साथ में स्री मती नीलम सिंग जोदपुर की बहुत बेतरिन भजन गाई का आपका भी जोड़दात तालिया बजा कर आप सब लोग वंदन करें चली जैसा आदेश मुझे मिला है भगवान ने इश्वर ने परमात्मा ने सभी जीवों को सब कुछ दिया लेकिन बोलने का अधिकार केवल मानव को दिया बागी दुनिया के सारे जीव चल सकते हैं फिर सकते हैं खा सकते हैं लेकिन बोल नहीं सकते हैं बोल कौन सकता हैं केवल मानव और जब मानव को इतना बड़ा उपहार मिला तो यदि वो मानव अपनी जुबान से प्यारा बोले और उससे भी अच्छी बात के वो भजन भगवान को रिजहाए तो उससे बड़ी भगवान की धीवई वस्तु को उपयोग और कुछ हो नहीं सकता क्यूंकि मैं केवल इतना निवेदन करना चाहूंगा कि इस मिट्टी से यारी रख और दिल में दिलदारी रख और किसी का दुल दुखे ऐसा बोले ऐसी समझदारी रख किसी का दुल दुखे ऐसा न बोले ऐसी समझदारी रख और कुछ दिन का जोश जवानी का गुढ़ापे की तैयारी रख कुछ दिन का जोस जवानी का और गुढ़ापे की तैयारी रख और दिल भले मिले ना मिले दिल भले मिले ना मिले बस जुबान को प्यारी रख दिल मिले भले ना मिले इस जुबान को प्यारी रख और आईए उसी जुबान से भगवान परमात्मा के भजन आपके बीच में आईए मैं रमेश माली जी जो पाली सापके बीच में आए हैं देखो हम तो उतना ही बोलते हैं जितना कहा जाता है चले तालियम जाए एक बार जोड़दर स्री रमेश जी माली पाली से बधारे हैं मैं गौलोक वासी माली जमरलाज जी गहलोट और उनकी अरधांगनी चितरलेका गहलोट जी की पावन इसमर्ती में ये जो विसाल भक्ती जागरण का आयोजन आप सभी के बीच में राजस्तानी कलाव और सांस्कृतिक संस्थान मर्दर फिल्म्स और रिकोर्डिंग स्टूडियो और स्रीमान हेमंद गहलोट जी सुनिल गहलोट जी और जितेंदर गहलोट जी ने अपने पिता की पावन और यालोट जी वे तो जी और सांस्ता है। पूजने चवर जी वैशा की पूर्ने आत्मा को बंदन, सामने विराजीत अलोम जी काकोशा, मेंदर संग जी वैशाब, पर समझते हैं मेरे सेनियर जितने भी हैं, उन सब को मेरा प्रणाम, आज की सत्संग वैशा को सर्दांजले सुरूप रखी जाती हैं, और ये पूरे र परिवार द्वारा इस परकार का आउजन करना और कलाकार परिवार द्वारा इस परकार का आउजन करना आने वाली पीडी के कलाकारों के लिए एक प्रेणा शुरूते हैं, मैं चाता हूं सभी तालियां वजाए इस पूरे परिवार के लिए जिनोंने ऐसी परंपरा शुर में योगदान रहा हो उसके लिए भी मैं पूरे परिवार का अनमदन करता हूं और आते ही मुझे कि बैठाई था बैठते सीधा उपर बेज दिया गया है कोई निया बंदूख हाथ में होती हो तो फिर उसको यूद में जाने का आदेश मिलता है तो शिपाई को सीधा सीमा पर जाना पड़ता है चंदन सिंग जी का धन्यवाद आई का जैसा भी मैं जानता हूं एक रचना भाईसा को स्रदन जिले से रवर्वित करूंगा बवर्भाई गांके गये हैं अब मुझे बवर्भाई के बाद गाने का तो मेरे को समझ में निया अरब गाना क्या है पर सिस्टम है मैं मेरे जिस सिस्टम से गाता हूं और जिस अंदाज से गाता हूं उससी अंदाज को लेकर से लूंगा एक बार सभी से निवेदन करता हूं सभी प्रेम से दोनों हाथ उठाकर एक बार वाईसा के लिए जैकारा करेंगे सभी लोग अपने दोनों हातों को ज पुल आने वाड़ामें से आज लोग बोल रहे हैं बागी पीचे वाड़ा को लिए ताले हैं आप आगे वाड़े पहले बोलें ताकि पता चलें क्यों हम रोज बुला दे हमारा फ़र जै एक बार सभी लोग अपनी आत्मा से जै कारें पुलिमाद पिता गुरुदेव की यह यह बात हुई है जगदंबाइश्विकर की जय यह थी जय है मैंने पिछली बार भी कहा था यह बहुत गर्व की बात है यह जो साज बजरा है सेंपलर रोलेंड कंपनी का है और यह पुरे विश्व के अंदर आइटम बिखती है इसकी संगीत में और इसके अंदर माली चमरला जी का नाम जय हो के मातिम से प्रसिते तालिया वजाओ एक बार सभी लोग प्रेम से दोना आतों से ताली वजा करके जो दुनिया से चला गया उसकी पराबरी कोई नहीं कर सकता कि अलागार माने या नहीं माने पर जो लोग मानते हैं उनको पता है क्योंकि एक समय था जब जग्दम भाई स्पिकर की चोड़ी से दुकान के अंदर आर्मोनियम लेकर कि जब प्रामनिया जी या मोंजी जाला जी वर्मान सिंग जी बैठते थे जुमर भाई डोलक बजात आते थे और पास में वैसा स्वयम खंजरी लेकर बैठते और चेहो करते तो समय चला गया पर समय के साथ बहुत कुछ बदला गये पर नहीं बदला है तो विक्ति का प्रेम पर जिसने प्रेम को समझ लिया उसका सब जीवर सफ़ल हो जाता है आए मेरा बाई के छोड़ी सी सब्सक्राइब को जाने वाला वेक्ति चला जाता है उसकी बराबरी कोई नहीं आ सकता सब्सक्राइब कावी अ आयागे सो जाए कार राजा रंक फकी कोई सिंगासन चड़ चला कोई बंद चला जन्दी मिरा भाई ने बहुत संदर बात लिखी कि विक्ति इतना सक्षम हो गया इतना कुछ कर दिया कि बड़ी बड़ी नदियों को रोब कर उसने पानी रोब दिया पर विक्ति का जब प्रेम हो उसका मन खुश हो या दुखी हो दुख हो उसमें आख का जो पानी है वो अगर कोई रोब की बताए तो मेरा भाई कहती है अरे नदिया रानी रिसा भीरा रोखने पताए और जोलो बैते इमर मैं जाता हुशा के लिए दाना हाथ पुड़े करके सभी लोग इसाथ पाली से बूलते है जबी के दाना हाथ कड़ेगो उसमें ख़वरलाजी बेलो तक्वी सक्थिया रामीर समरा रोक ने बतावा उम्हारे नेणा मैलो नीरे रुकेला नागीरे वारा पीछडी ओडा रामेजी में देला नागीरे वारा पीछडी ओडों समरी ओडेला नागीरे क्यादे यहाथ यादे यह ड्यादे यह Bu यह इते देटा तो जग में समरा गणागी गुवा आगे देटा तो जग में समरा गणागी गुवा आगे लाला सरवन वाली ओड बेटा सरवनरी ओड बेटा सरवनरी ओड देटरे लाला गेरे और मैं इस परिवार के लिए चालता हूँ इन परिवार के बेटों के लिए एक बार ताली वजाएं यह निसरवन कुमार होने का फरज निभा करके ये परंपरा शुरू कि ये दोना हाथ खड़े करके एक बार ताली हो जाते के लोग परिवार के लिए मारा पीछणी ओडा रामजी लेला नागीरे मारा पीछणी ओडा रामजी लेला नागीरे म क म अार्द बार पीछ वार रहा रामजी लेला फ मारा पीछणी ओडा म अनलवा रामजी ओर मारा राम लेला भाता सू लिखी ओड़ा का गदि बाच नहीं बतावा भाता सू लिखी ओड़ा का गदि बाच नहीं बतावा ए भारे करमा वाले रेका कोई करिमारी रेका महारे करिमारी रेका बाची जावे नागी रे भारा बीचडी ओडा रामजी देला नागी रे चाहर जी बैशा में जाएवार का बाचुटी देला प्रास हाट लाता आख पेज़ा दो को मैं जिके चाहरजी वहिस्टा ने जोड़ी वहिस्टा ने आ इसी पैकले थे कलाकारों के लिए ऐसा कार खाना थे जिसमें नहीं बाद आते उनको तरास्ते और यह सही बात है कि जिसकी किस्मत में जो लिखा जो मिल गया पर वहिस्टा ने कोशिश सब के लिए कि छोटे-छोटा क अला कार भी को था उसको प्रासान करते थे अंगे बढ़ाया कै ऐस्का भार्वन कह ख़ते हैं। भाई तो जग में सवरा गणागी गुवागे वो भाई परति वानी गोड भाई परति वाली वोटि भाई, परति वाली वोटि करेला नागीरे पर पीछडि योडा, राम जीने लेला नागीरे पर पीछडि योडा, राम जीने लेला नागीरे मैंने धर्मरी सबरा करने बतावा पर लानगीर प्रिणान धर्मरी ंागीरे ये कड़वी सत्ताही, मीरबइम बहुत पहले लिएकर, आज का समय हो गया मैंने धर्मरी सवरा करिने बतावा ओजामण जाईरे वाली गोड जामण जाई वाली ओड जामण जाईरी ओड करे मिलेला नागीरे मारा बीचण योडां रामजी मिलेला नागीरे मारा बीचण योडों सावरियों मिलेला नागीरे बेडिका तरहए पर देड्यक मारा बीचण योडों मिलें दानी तो जग में समरा गणागी घुवागे दानी तो जग में समरा गणागी घुवागे जो राजा मोरी तजरी गोडे राजा मोरी तजरी होडी करेला नागी रे मार बीछडियोडा नामजी में देला दीरे मारो बीछडियोडो सावरियों में देला दाईरे बगे वाई मेरा प्रभू इर धर नागरे बिना गुरू के किसी को कुछ नहीं मिल सकता बली वो कैसे भी हो चाय करम गुरू हो धरम गुरू हो अध्यात्म गुरू हो यह सत्गुरू हो यह हमिंग बंद करो इसमें को री हूँ हुआ रही है पास्व आप मेरा माई ने कहा दुनिया में जो कुछ भी है बीना गुरू के गुरू प्रताब के कुछ नहीं मिल सकता पर आज की सिस्टम यही है कि लोग गुरू नहीं करना चाहते हैं मैं दर सब्सक्राइब बिना गुरू के सीधा कोशिच करते हैं कि हम किसी को आगे धुक कि निश्यंता से उनका कभी न कभी विनाश है कभी कहता है जिस पुरू नहीं होता है वो व्यक्ति बिना गुरू के भटकता ही रहता है उसको भटकना ही पड़ता है इसलिए कहा है कई गई भाई मीरा प्रभू के रधर ना करे गगें बाई मीना प्रभू अप्रभू अंबे दर्दे नागने गुरू बीना क्या आने माने गुरू बीना क्या आने मिले ला नागी रे अधिक बार सभी दोरा हाथ खड़े करके जाता हूं अपने अपने गुरू देव के लिए बोल दे उम्हारा बीच दियोडा नाम जी गेला नागी रे नतियारा नीर समरा रोक ले मतावा नतियारो नीर समरा रोक ले मतावा हर नेनार मैला मीर भारे नेना मैला ली रे भुकेला नागी रे भुकेला नागी रे हर भीच दियोडा नाम जी गेला नागी रे हर भीच दियोडा नाम जी गेला नागी रे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अपने अपने माता पिता का जैकारा करें पुलिमात पिता गुरुदेवा की आप सब की वीजय हो धन्यवाद जन्माइश श्रामजी ? जब भी माली छमरलाल जी कहलोथ किसी से मिलते थे तो यही संबोधन होता था रामजी रामजी राम गे संख Mali जी ने बहुत usable इन प्रस्तुती दी, इन्होंने प्रेम की बात कही, वैसे आजकल प्रेम को लोगों ने बहुत अलग तरीके से परिभासित किया है, लेकिन वास्तों में प्रेम होता क्या है? कहते हैं, या किसी अन कही पीर को पढ़ लिया होता, या किसी अन कही पीर को पढ़ लिया होता, अरे प्रेम के नाम पर बंदर कितरे उचलने वालों, यदि प्रेम को पढ़ना है, तो मीरा और कबीर को पढ़ लिया होता, यदि प्रेम को पढ़ना है, तो मीरा और कवीर को पढ़ लिया होता एक बार मैं चाहूँगा रमेश माली जी के लिए जोड़दार तालिया और अब मैं मेवाड से भात बेतरीन भजनगाई का निर्तिकलाकारा अदाकारा पता ने कितने रंग उनके हैं मैं राणी रंगीली जी को आपके बीच में मंच पर बुलाना चाहूँगा कुमर महेंदर सिंग जी आप भी पधार जाएं और इसी बीच हमारे बीच में जोड़दार तालिया वजाकर वंदन करें और सोनू सिसोदिया जी वो भी हमारे बीच में आई हैं तो मैं चाहूँगा उनका भी एक बार जोड़दार तालिया वजाकर आप सब लोग स्वागत करें अभिनंदन करें संगित से जुड़े लोग बंसी भाई बावल हमारे सागर जी माली और समस्त अतीतियों का भी बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन हैं आईए आप सभी के बीच में मेवाड से राणी रंगिली जी प्ष्ड़ करें करेंस जाया हालो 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 ह झाल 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 हलो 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 सभी भक्त विराजमान आज इस मंच पे एक साथ फिर से मोका मिला सभी के साथ आप अपना समय निकाल के यहां पदा रहें सबका बहुत बहुत धन्यवाद हलो हलो एक बजन मेरा भाई का हलो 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 बोली सावरिया शेट के बोली चार भुजानात के हलो हलो मीरा ने गिर्दर मिला और मिल गया नंद की सोर बागा बोली को यह ल्याहा अर भीरा बन मैं बोल्या मोर जो में साजानती के प्रीत कर्या दुको नगर डिंडोरे पीटती अर बीरा प्रीत करूमत को तो मीरा भई अपने शामने अरज करे और कहीं भुलावे देखो ओ सावर्या घरे आजई रे नादी रे किनारे मारोगा जो में सावर्या घरे नादी रे नादी रे किनारे मारोगा जो में सावर्या घरे नादी रे नादी रे नादी रे किनारे मारोगा जो में सावर्या घरे नादी रे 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 नाद जबना के लाने का लो पी आदे लिए जबना के लिए जादे लिए जय को जादे लिए जादे लिए जादे लिए। वह बता हो जो जो कि युद्धा और बहुद भाड़ा जो जो जब लोग बेठे तका एकपर दोनों हाथ उप्रे कर लियो और आप लोग बेठा तका एकपर दोनों सबी बड़ा बड़ा कलाकार बेठा तका मैं तो यह के सामने बच्ची हूं तोड़ो तोड़ो डरपी लागरियों, उनका इकरा गानों तो मेरी इंविटेशन आयो तो तोनु आद उप्रतलीजिये, तोनु दोनु आद, बोर मिटी बिटी ताली के साथ हाजी स्विलाव डाई स्विलाव डलों तो तोस्वा लागरिश जाष क्पाव तोनु झालाव बादम पिए से ऊषिलाव क्पास्प कास्प पारी का तिर मेशवरा बार्ण लागाया पारी का तिर मेशवरा बार्ण लागाया पारी का तिर मेशवरा बार्ण लागाया एक पार गोड़ दो चालिया में पारे राणी पीटें लिया में पारे खांगर हुए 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 चालिया में पारे राणी पारे खांगर हुए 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 पर आपको प्रोग्राम बहुत देखें मैंने हमारे गाउं में आस पास में कारीकरम होते हैं मैं छोटी थी इतनी जब आप वाते थे आप भी इतने नहीं थे उमर में खम थे पर मैंने आपको सुना है इसे बेठके ठैंक यू आज मुझे बहुत कुशी हुए कि आपने बजन के दांस किया ठैंक यू मुझे आपको सुना हुए कि आपको सुना है मुझे आपको सुना हुए कि आपको सुना हुए कि आपको सुना है अब आपको बोलना चाहूंगी एसा समय एसा दिन नहीं मिलता है एक साथ सभी कलाकर एक मंच पे पॉसिबली नहीं है तो आज आप सभी कलाकरों को एक साथ सुन रहे हैं तो एक बार दोनों हाथ उपर कर लिजे ये कारिकरम विशेश आपके लिए रखा है तो दोनों हाथ उपर कर लिजे और मीटी मीटी ताले के साथ आजी आजी में नहीं हाथ उपर कर लिजे तो आजी तारीकरतीरमेश आजिवरा वो त्यांतू दाया मारी का फिर मेश्वा ओंदे कुमा आया मारे का ना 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 ने की से आजी तुमे नतिले की ना ने मा दोगा मारी का दर मारी के नम Millennium रा है को जाज बला का ना ना ने का ने मा दोगा की तुमे देकर ना ने मा दोगा बारी का तिर में शुवरा में ने बढ़ा आया बारी का तिर में शुवरा में रुकल आया पारी का तिर में शुवरा में ने बढ़ा आया कर दो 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 लोगा, सामर यानों करे, आनों नंगों करे, दोखा नंगों करे, आज़ी रेमे, नदी रेखे नंगों मुझों करे बोली राधा के शाम के, सामरिया शेट के, बोली सिया पत्ती राम चंदर भगवान के, जियो बोली बाला जी महराजी की, थोड़ा सा, कॉटलेस को मनिटर में थोड़ा सा लाउड कर लो, चलिए राणी रंगिली जी का एक बार जोड़दार तालिया मजा कर आप सब लोग स्वागत करे, उनकी एक गाने की एक अलग आवाज है, और बड़े बेतरिन तरीके से इन्होंने भजन की प्रस्तुदी दी, एक बार मैं चाओंगा पुना, बहुत दूर मेवार से वो आई है, तालिया मजा कर आप सब लोग धन्यवाद करें उनका, और हमारे विच में, राजस्तान के बहुत बेतरिन भजन गायक, बालोत्रा से, परम सम्मानिय, स्री प्रकाश, माली जी एक बार मैं चाओंगा जोर्दात तालिया मजा कर आप सब लोग उनका स्वागत करें, अभिनन्दन करें, स्री प्रकाश, माली जी, भजन गायक, स्री हर्ष माली जी, उनका भी मैं अभिनन्दन करना चाओंगा, हमारे वीच में, स्री असोग प्रजापत जी, बालोत्रा से एक बार उनका भी जोड़दात तालिया बजाकर बंदन करें स्री पदम सिंग जी राजपुरोहित एक बार उनका भी अभिनंदन करें स्री प्रेम प्रकाश माली जी एक बार उनका भी तालिया बजाकर आप सब लोग स्वागत करें अभिनंदन करें श्री नेनाराम जी देवासी और जितने भी गुणिजन कलाकार यहां पधारे एक बार सभी का जोड़दा अक्तालिया बजाकर बंदन करें श्री भमर गायना जी आपका भी बहुत स्वागत और अभिनंदन है श्रीमान नर्पत जी देवासी श्री सुलेश वैष्णव जी एक बार उनका भी तालिया बजाकर बंदन करें गनेश स्टूडियो से श्री जीतन्दर सीवा जी एक बार मैं चमगा उनका भी तालिया बजाकर आप सब लोग अभिनंदन करें श्री नटवर जी जीतड़ा आपका भी बहुत स्वागत और अभिनंदन हैं हमारे बीच में प्रेस और मिडिया से जो बंदु पधारे हैं सुरेश कुमार जी अजमेर की आवाज से तालिया मजाएक बार उनके लिए कैलाश चोहान जी राजस्तान धड़कन से स्री विक्रमजी जटिया सनसिटि प्रहरी समाचार पत्र से स्री Çetan चोहान जी नमस्ते राजस्तान से स्री जगदीश देवडा जी वरिष्ट पत्रकार श्री गंगा सिंग जी परिहार चानक्य न्यूज और स्री ध्रेंदर सिंग जी भाटी 24 न्यूज एक्सप्रेस एक बार इन सभी पत्रकार बंदों का तालिय मजा कर आप सब लोग बंदन करें आईए कहते हैं जिन्दगी भी उसी के साथ खेलती है जो बेहतरीन खिलाडी होता है जिन्दगी भी उसी के साथ खेलती है जो बेहतरीन खिलाडी होता है दर्द सब के एक है लेकिन होसला सब का अलग होता है दर्द सब के एक है मगर होसला सब का अलग होता है जो हतास हो जाता है वो बिखर जाता है और जो संगर्स करता है वो निखर जाता है तो आईए ऐसी सक्सियत बिस्म पितामा गोलोक वासी माली छमरलाल जी गहलोट और उनकी अरधांगनी जी स्रीमती चितरलेका गहलोट जी की पावन इसमर्ती में राजस्तानी कला और संस्कृतिक संस्तान राजस्तान संगीत और नाटक अकेडमी और मरुदर फिल्म और रिकोर्डिंग स्टूडियो की संयुक्त मैजबानी में आज का ये कारिकम आप सभी के समक्स है और आज के कारिकम की थीम है नए कलाकारों को मंच देना और जिन कलाकारों ने अपनी जीवन भार राजस्तान की कलाव और संस्कृति की सेवा की है उनको राजस्त्री बिस्म पितामा संगीत रत्न अवर्ड से सम्मानित करने का ये पावन अवसर है अभी हमारा डेकोरम पूरा हो चुका है जिस तरह संसद में जब संसदों की संक्या दो तियाई से ज़्यादा हो जाती है तो संसद का डेकोरम पूरा हो जाता है तो हमारे कलाकारों का डेकोरम भी लगबग लगबग पूरा हो चुका है तो पहले हम माली चमरलाल जी गहलोच की मातासरी मोहीनी देवी जी एक बार उनके चरणों में जोड़दात तालिया मजाकर आप लोग बंदन करें और मोहीनी देवी जी के हातों से हम राजस्तान की कलाव और संगीत की कुछ ऐसी सक्सियत को आपके बीच में आज इस अवोर्ड से सम्मानित करने जा रहे हैं जिससे ये मंच भी गौरवानवित हैं वो कलाकार भी गौरवानवित हैं और ये कलाकारों की पुरी संसद भी गौरवानवित है आईए मैं निवेदन करना चाहूंगा सबसे पहले सभी कलाकार जिनका मैं नाम लेता हूँ एक बार मंच को पर बधार जाएं स्री महेंदर सिंग जी पमार स्री महेंदर सिंग जी पमार स्री प्रकाश माली जी स्री शाम पालिवाल जी स्री गजेंदर जी राव साती मेरा निवेदन रहेगा स्रीमान दिलिप गवाईया जी महेंदर सिंग जी राठोड भमर अली जी, सोनु सिसोधिया जी, खुश्पु कुमबट जी, स्री रमेश माली जी स्वागत है मेरा जहला जी साथ में सोनु कमर जी, रावना और गहलोत परिवार स्री सुनिल जी, जीतेंदर जी आप भी मंच पर बढ़ा रहें और हमारे हमंद गहलोत जी जिनके निर्देशन में ये पूरा कारिकम हो रहा है और मरुदर फिल्म और SMS स्टूडियो के माध्यम से पुरी दुनिया में लाइव टेलिकास्ट हो रहा है आईए मैं राज्य स्त्री भिस्म पितामा संगी रतना अवर्ड अंतरास्टिय ख्याती प्रात लोक कलाकारों को भजन गाईकों को नरत्य कलाकारों को आज सम्मानित करने जा रहे हैं स्रीमान राम की सोर जी दाधीत से निवेदन करूबा मंच को पर बढ़ार है हाँ गहलोत परिवार मंच को पर बढ़ार जाएं गहलोत परिवार चलिए सबसे पहले हाँ रानी रंगिली जी आप बढ़ार जाएं मंच को पर बढ़ार जाएं रानी रंगिली जी मैं निवेदन करना चाहूंगा सोनु जोसी जी और सिलीमती नीलम सिंग जी स्री हेमा सियोल जी तीनों आजाएं मंच को पर चलिए अब मैं अवार्ड कारिकम को आप सब की बीच में आरम करने जा रहा हूं कहते हैं कि तारों के बिना विद्यूत का संचार नहीं होता तारों के बिना विद्यूत का संचार नहीं होता और रेखाओं के बिना चित्र कभी तैयार नहीं होता और जीवन का नव निर्मान करने वालों जरा सुन लो नएक लाकारों के लिए निवेदन कर रहा हूं जीवन का नव निर्मान करने वालों जला सुन लो अरे प्रतिवा के बिना कभी किसी का सम्मान नहीं होता वो सक्सियत आपके बीच में आएगी स्री सज्जन सिंग जी गहलोग से निविधन करना चाहूँगा प्यार जी मुझुक से किरपैकर के मंच को पर पथा रहें स्री सज्जन सिंग जी गहलोग चलिए पहले आज का ये अवर्ड पहली बार जिने मिल रहा है आपने एक लोगईत सुना होगा ब्याव भीन्दनी बिलकू में तो कद परनासी बाबली हो और सगला साथी परनिया में तो रहो पुवारो टाबरियो आज से तीस वरस पहले मुंबई पूना चेन्नाई में लोग हजार हजार रुपे देकर जिनका सोग देखने आते थे पचास वरस पहले आज के समय तो हजार रुपे की कोई ज्यादा वैल्यू नहीं है लेकिन आज से पचास वरस पहले यदि कोई सो रुपे पांसो रुपे हजार रुपे टिकट लेकर किसी का सोग देखने आएं तो देखना उसका लाकार की हस्ती कितनी बड़ी होगी मैं ब आईकी के सेत्रवें आज ये पहला अवर्ड जिनको जा रहा है राज्यस्त्रिय भिस्म पितामा संगीत रत्न अवर्ड स्रिमान कालू राम जी प्रजापती जोरदार तालियों के साथ स्री अनिल देवडाजी मैं चुक्रा जाएं कालू राम जी प्रजापती अजारों लोगों के तो विवा इस गीत को सुनने के बाद हुए वो तो जरूर तालिया बजाएं भाद परम सम्मानिय कालू राम जी प्रजापती को गाईकी के सेत्र ने राजस्तान कला और सांस्कृतिक संस्तान की ओर से माली छावरलाजी कहलोत की पावन इसमर्ती में राज्य स्त्रिय बिस्म पितामा संगीत वत्न अवर्ड मैं माता जी मोहिनी देवी जी से निवेदन करूंगा कि वे आगे पधार है थोड़ा और यह अवर्ड प्रदान करें माता जी मोहिनी देवी जी चलिए जोड़ना तालिया में जांकर आप सब लोग स्वागत करें माता जी हमारे हेमंद कहलोत जी सुनिल जी कहलोत जीतंदर गहलोत जी और इनकी पूरी टीम ने ये अवर्ड इन सभी हमारे सम्माननी भजनगाईकों को कलाकानों को एक सम्मान देने के लिए हालाएंकि इनके लिए सम्मान अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्दी तो नहीं होगी लेकिन इनका मान सम्मान राजस्तान की कला और संगीत में नए चेहरे जो हैं उनके बीच में अलग तरीके से जाना और पहचाना जाएगा स्रीमान कालो राम जी प्रजापती ये तालिया बहुत कम है शौल साफा प्रस्रस्ति पत्र और मोमेंटो तालिया मजा एक बार जोड़दा तरीके से पुरे गहलोत परिवार की ओर से क्या वाद हैं सच कहता हूँ जब मैंने पहली बार इनके साथ मंच साजा किया था उस दिन मैं अपना को बहुत गौरवान मित महसूस कर रहा था क्योंकि बच्पन में जिनके गीत सुने जिनको रेडियो पर सुना अकास वाणी में सुना और उनके साथ यदि मंच साजा करने का उसर मिले तो हमारे जैसे उस समय नेक अलाकारों के लिए बहुत बड़ी बात हुआ करती थी तो जोड़ात तालिय बजा कर आप लोग स्वाकत करें कालू राम जी प्रजापती राज्यस्तरिय भिस्म पितामा संगीत रतन अवर्ड माली च्छावर लाल जी गैलोत की पावरिस्मर्ती में बहुत जोड़दा तालिया बजा कर अब अगली सक्सियत को मैं बुलाना चाहूंगा हाँ फटा फट फोटो थोड़ा चले जोड़दा तालिया चले एक लाइंग चले सभी कलाकारों की इच्छा है कालो राम जी प्रजापति को माइक माइक्रोफॉन सौंकूं अरत तालिया बजा के बताओ आज बाई शांव लाज जी की दूसरी बरसी मुझे बड़ा आज अच्छा लगा माफूल और सब कलाकारों को बीच सब कलाकारों मेरा जो सम्मान किया मैं उसका आवारी हूँ लोग संस्कृति को पनपने में मैं तो करता ही हूँ साथ मेरे साथ ही शवरलाज जी वो मेरा बराबर जुड़े हुए थे और मेरे साथ हमेशा हम दोनों बैठके कई बार इस संस्कृति के बातां करते थे आज मुझे बहुत खुशी है कि आपने मुझे एवार्ड से नवाजा आज वाइच श्मर जी नहीं है उनका मुझे दुख है लीजे अंधर वंजी गीत वना हुआ हां मेरा परक परचीज गीत या बीन नहीं या बीन नी बिलको यह मैंने पचास साल पहले लिका पचासाल लोगे रोज एड़े बाता है जब तक मुआरा रहेंगे यह जलता है कि हम तो चले जाएंगे लिगे अरब्याव बीन यह बिलकोर में तो कद परनाटी बाबशियों चेघणा साथी परनाटी बाबशियों जोसी नारा पगलिया पूजू जिन देखो परणी जनरो जोसी नारा पगलिया पूजू जिन देखो परणी जनरो पाबलिया ने तू समझा दैं गर डूडे समगन जीरो मीद पडूला गुडे शडूल करनी कूला साथ जरीो जड़ला साथी परणी में तोर योकमा रोटा बरियो प्याउदी नडी दिल्कू में तो प्याउदी नडी दिल्कू में तो कत परणा सी पाबलियो जड़ला साथी परणी जरी जोकमा रोटा बरियो पादीडारे चोला चोली गरपर योडो जद देखूं सारी राजद मीडा लिएूं तूनो सूनो गर देखूं मारे मनरी पर मेरे कत पुलिरा सुझा जर्यो सगडा साथी परणी में तोर योकमा रोटा बरियो कि यह आनंद है साब इस उमर में हम तो स्याद बोलने भी नहीं पाएंगे इन्होंने गाह के दिखा दिया सारी रात धुमीडा ले हूं यह आनंद बड़ा जोड़दार है और बहुत सारे लोग धुमीडे ले रहे हूं गए तालिया मज़ा एक बार जोड़दार तरीके से कालूराम जी प्रजापती के लिए आईए अब मैं दूसरी सक्सियत को आपके में बुलाने जा रहा हूं मन्च पर एक और अपने आप मैं यह कह सकता हूं कि पूरे मन्च को चलाने की जिम्मेदारी जिनकी होती है और विसेश तोर से भजनों में भी मन्च उद्गोस्त की क्या भूमीका हो सकती है यह पहली बार जिनोंने परिवासित किया और मन्च संचालन की इस अदा से पुरे हिंदुस्तान में जिनोंने नाम कमाया और पिछले लगबग 35 वरसों से जिनोंने अपने घर की देलीज से लेकर राष्टपती भवन की उस देलीज को भी जिनोंने छुआ ऐसी ही सक्सियत आप सब की जोरदात तालियों के साथ स्री ओम आचार्य जी फालना से मन्च उद्गोशक मन्च संचालक जिनोंने मन्च की इस विधा को इतना लोगपरिये किया कि आज इनकी सैली में अनेक मंच उद्गोशक आज अपने जीवन को मंच के माध्यम से आगे बढ़ा रहे हैं बड़ी जोड़दाक तालियों के साथ बुलाना चाहूंगा परम सम्मानिय राष्टपती पुर्ख के द्वारा सम्मानित स्रीमान ओम आचारे जी फालना से तालिया मज़ा एक बार जोड़दार तरीके से और आपको मंच उद्गोशक की इस पावन अदा के लिए अपनी इस भुमिका के लिए गौलों को वासी स्रीमान चमरलाज जी गहलोट की पावन इसमर्ती में राज्य स्री भिस्म पितामा संगीत रत्न अवर्ड से सम्मानित किया जा रहा है स्री ओम आचारे जी को हाँ पहले राष्ट पती जी ने किया फिर राज्य पाल जी ने किया आज कलाकार कर रहे है मैं माली चमरलाल जी कहलोट के छोटे भाई राम सरुप जी कहलोट से निवेदन करना चाहूंगा कि वे आपका संबान करें स्री ओ माचारी जी के लिए जोड़ दात तालिया मजाएं आप लेखराज जी लेखराजी बदा रहें साफा प्रसस्ति पत्र मॉमेंटो बहुत जोड़दा तालिया मजाकर आपको लगे कि ये सभी सक्सियत इस अवर्ड को पाने की हकदार है तो एक बार तालिया मजाकर सब लोग स्वागत करें अभिनन दन करें क्योंकि कुछ लोग थे जो वक्त के साचे में ढल गए और कुछ लोग थे जो वक्त के साचे बदल गए और उन में से एक है ओम आचारे जी माता जी मोहिनी देवी जी आपको इसमर्तिजिन प्रदान कर रही है बहुत जोरदा तालिया मजाकर ओ माचारे जी के लिए तालिया थोड़ी कम लग रही मुझे हाँ पीशे तक आने दीजिए हाँ सिद्धू प्राजी के जो ठोक होता लिया भौत सादुवाद भौत धन्यवाद बहुत बढ़ाई अब मैं ओम आचारे जी से निविदन करूँगा कि इस अवार्ड के लिए दो शब्द आपकी और से निश्काम कर्म किया तो मशुहूर हो गए और गुरू की क्रपा हुई तो सारे भ्रमदूर हो गए हम तो फकत कांच के टुकड़े ही तो थे लेकिन गुर्देव राम लिवाज जी राव और स्री माली चवलाज जी ने सवारा तो कोही नूर हो गए सिर्फ चार पंक्तियों में इन्होंने वह बात कह दी जो अपना में बहुत अनुपम है अध्वितिय है अकल्पनिय है और विस्वसनिय है तालिया मजा एक बार जोड़दार तरीके से अब अगली गायन मंचुदगोशक और अगली सैली है लेखन और लेखन में आज हम जि संस्तान मर्दर फिल्म और रिकर्डिंग स्टूडियो राजस्तान संगीत और नैटक अकाडमी और साथ ही पुरे कलाकार जगत की और से माली छमरलाल जी गहलोत की समर्ती में वो हैं परम सम्मानिय स्रीमान कैलासदान जी लखावत जोरदात तालिया मजा कर आप लोग स्व में लेखन का कारे किया आपके अनुभाव आपकी विचार आपकी भावना और आपकी लेखनी जिनोंने बहुत कुछ न बोलकर ऐसा लिक दिया कि आज राजस्तान आपका आभारी है मैं चाहूंगा एक बार जोरदा तालिया वजाकर स्री क्यालासदान जी लखावत जिनके अनेक भजन आपने टी स्रीज में वीना म्यूजिक में किंजल स्टूडियो में मनमीत कैसेट में कृष्णा कैसेट में और अनेक मालानी म्यूजिक में और साथ ही आपके आपने बतोर अभिने भी कारे किया हैं जैमा भादवा माया महाकाली सुनो पुगार मेरी और अखत कह आनी मा की और गुजराती फिल्म अमबा जीनू रंगपूर ऐसी अनेक फिल्मों में आपने अभी ने भी किया है तो आईए माली चमरला जी गहलोत की समर्ती में लेखन के सित्र में ये अवोर्ड जाता है केलासदान जी लखावत को लेखन के बारे में पता नहीं चले तो मैं बता दूं जो चंद है इनका लिखावा बहुत परसीद है हम सभी गाते हैं जय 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 जगदंब भवानी थारी मैं मावेद बखानी तीन लोग में वह थारी पूजा द्यांदरे सुर नर्मुनी ग्यानी अश्ट बुजा तिरसू लिये मां सकलम अनोहरत पूरत भवानी सिंग सवरी आओ नवदुरुका दुख भे नास करो महराणी आस लगा के बख्त कडो मा करो बख्त परमहरबानी आदी सक्ति परबरम सुरूपी केलास दान करे आर्टबानी जय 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 जगदंब भवानी ये केलास दान जी का लिखा हुआ अब यह सुनने के बाद इनके बारे में मुझे कुछ बोलने की जरूत नहीं है क्योंकि जो मारवाडिम कहने है कि जो प्रतिवा होती है न वो एक लाइन में सामने आ जाती है तो तालिया मजा है आपकी लेखन समता को राजस्तान के गीत, संगीत, राजस्तान के छंद, दोहे हम मैं मानता हूँ लेकिन पत्रकार बंदो थोड़ा सा फोटो लेना दोईन को कुछ है है हमें उड़नार आसमान को भी छोना लेकिन अपने परंपराओं को भी निभाना है चले बहुत जोड़ा तालिया मजाकर आप सब लोग बंदन करें माता जी मोहिनी देवी इसमर्त जिन प्रदान कर रही है बहुत जोड़ा तालिया मजाकर देखिए राजस्तान कला और सांसकर्तिक संस्थान ने ये निरने किया कि एक शेत्र में एक पुरसकारी दिया जाएगा पहले गायन के शेत्र में हुआ फिर मंच उद्गोशक के शेत्र में उसके बाद लेखन के शेत्र में और अब मंच की एक और अदा है वो है निर्तिर अभी नए और उसके बिना मंच अपने आप में बहुत फीका रहता है और ऐसी ही अनेक भाव भंगी माओं के माध्यम से माधुरुगा का जो भाव आप प्रस्तुत करती हैं ऐसी ही बहुत बेतरीन निर्तिक अलाकारा राजस्तानी गानों में जिन्होंने अभ प्रणाई जोग संजोग कन्याधान कन्याधान अभी बाकी है भाई बैन मासूम दर्ला सेट रो हेलो ऐसी फिल्म में जिन्होंने अबने किया है मैं भुलाना चाहूंगा दुर्गाजी परियार को यह जोड़दा तालिया बजाएं दुर्गाजी परियार के लिए वो आएं और निर्तिक के शित्र में यह राज्य स्त्रीयर राजस्तान का संगीत और कला के शित्र में यह पुरुसकार आपको राजस्तानी कलाव और सांस्कर्तिक संस्थान प्रदान करने जा रही हैं बिस्म पितामा संगीत रत्न अवर्ड तालिया मजाए एक बार दुर्गा जी परहियार के लिए दुर्गा जी जल्दी से मंज को पराजाएं और सबसे बड़ी बात है कि आज कालो राम जी प्रजापती और दुर्गा जी दोनों को पुरुषकार बिल रहा है तालिया मजाए एक बार जोड़दार तरीके से दुर्गा जी परहियार को निर्ट्य के सित्र में अभिने के सित्र में ये पुरुषकार दिया जा रहा है कहते हैं कि नए ने कमरों में पुरानी वस्तु कौन रखता है नए ने कमरों में पुरानी वस्तु कौन रखता है और पक्षियों के लिए कल्यूग में दाना पानी कौन रखता है ये तो करिश्मा है हमारे राजस्तान के संसकारों का वरना भुजुर्ग कलाकारों की ऐसी निसानी कौन रखता है इन भुजुर्गों का सम्मान हमारी युवापीडी के लिए एक बहुत बड़ी प्रेणा है ताकि हमें भी ऐसा लगे कि आने वाले समय में यहां सामने बैठे वे कलाकारों का अभी कभी-कभी मान सम्मान जरूर होगा दुर्गा जी परिहार को सम्मानित कर रहे हैं सोनु सिसोधिया जी, सोनु जोसी जी, सोनु जोनु एचारू मेरे सोनु कमर रावना जी, खुश्बु कुमबट जी, नीलम सिंग जी, हेवा, सियोल जी आप सभी सम्मानित करें चलिए बहुत जोड़ता तालिया बजाकर आप सब लोग हूँ बड़ी मुस्किल ने जली तब जाके इस अवार्ड को पाने का हक मिला है जब से मैं चलाओं, दिनेश माली जी, स्वागत है आपका जब से मैं चलाओं, मेरी मंजिल पर नजर है जब से मैं, अशोग बाबो, जब से मैं चलाओं, मेरी मंजिल पर नजर है मैंने राहों में मिल के पत्थर नहीं देखे और ये फूल विरासत में नहीं मिले मुझको आपने मेरे कांटों पर अतीत नहीं देखे बहुत सारे कांटों पर चले होंगे तब ये गुलदस्ते ये शौल ये अवर्ड नशीब हुआ है तालियम जाकर आप लोग स्वागत करे अब पांचवी कैटेग्री गायन में हुआ, मन्च उद्गोशक के रूप में हुआ, लेखन के रूप में हुआ, निर्ती के रूप में हुआ, और पांचवी अदा है हासिय और मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि बोलने की कला भी इश्वर ने केवल मानव को दी ठीक उसी तरह हसने का अनुपम उपुहार भी भगवान ने केवल मानव को दिया बाकि दुनिया का कोई जीव हस नहीं सकता अब मैं बुलाना चाहूंगा हास्यकलाकार के रुप में स्री जगदीष प्रजापती जोड़दार तालियों के साथ एक काला यह डायलोग इनका पूरा विश्व प्रसित था एक बार आसाते बहना है देखिए अनेक फिल्मा में इन्होंने काम किया गोरी रोपलो लिटके जाटनी चैल चबिली माराजस्तानरी बाबा ब्यावक रादे छोरा को फोजीरी फेमेली बाबा रामदेव और एक कलेंडर बस के अंदर ऐसी अनेक फिल्मों में इन्होंने काम किया अनेक मंचों पर अपनी हास्य अदाओं से सभी को हसने पर मज़ूर किया जोदपूर से हास्यकला स्री जग्दीश प्रजापती जोड़ा तालिया मजाएं स्री कुल्दीप जी होजा का स्वागत और अभिरंदन है विनोच जी राणा कहते हैं कि दुनिया का दर्द मिटाने का जिगर रखते हैं अरे जेब खाली हैं खजाने पे नजर रखते हैं और हमारी आँखों में बले ही आँसुओं का सागर हो मगर सारे जहां को हसाने का हुनर रखते हैं जिसके अंदर ये कला हो कि वो सभी को हसाएं आईए मैं माइक्रोपोन दे रहा हूँ जगदीश प्रजापती को पहले मोमेंटो मादाजी मौहिनी देवी जी क्योंकि चंदन हसे आंगन मित्वा दिल से दिल की दूरी है और इस धरम के खातिर लड़ना हम सब की मजबूरी हैं और रोना धोना छोड़ सातियों मुस्क्वानों के गाउं चने और जीना है तो सच कहता हूँ असना बहुत जरूरी है जोड़दात तारियों के साथ जगदीश प्रजापती जी बोले लिकी मिदाजी महराज की इंगे उंदर नाल जिरो परत्रिंगा कत्रिंग लेगा यह क्यार मालम नहीं क्या गड़वड़ गड़वड़ एंगड़ एक वार में गहलूत परिवार पूरे परिवार को मैं अपनी और से बहुत बहुत धनिवा देता हूँ के आज मेराब महारो बहुत थी अच्छो भा कि और से और गहलत परिवार के और से मज़े बहुत थी अच्छो लागों और चमरलाल जी साब जब दें सुटिंग करता थो बुलाव था मने का जगदीश ये कला ये डाई-लोग तेरो को बोलना और मैं घब्रादात मैं डाई-लोग मारू नहीं बोलना और मज़े इत्ती ख और साथ गाना या बजन का अधे बहुत यची अच्छाल एक वाथ सभी कलाकार के लिए क्यक्ति है ये कलाकार है तो हम है अगर कलाकार नहीं तो हम नहीं से जो है मेरा काइब बड़ा भाग के में इतना बड़ा स्टेज पर आके खड़ा हूं और कुछ दू सबत भूलू य अगर कला कायब नहीं होता होते हैं तो मैं आज इतना आ बड़ा कला कायर r1 ती अलंगा मैंने कॉमि नहीं करता हूं संतं मात्म når के देखो दूनिया बधरी संतं वद मेच झाइभ यारे समसिंगी इंसान से भड़कर कोई last इंसान से बड़कर को ऑष्या निए फिर मी संत्मात्म के देखो दूनिया ऑब रीछ dei और विन के यह बरात लिया अवे रोड मात ब्रात जा रही है अगे दोल ठाली बाजये लारे थाली लारे भीन बढ़ियो हरो भी त हल दिय्ज ए लारे माता जीदो गारी है केस रियो हजारी कुलुरोँ पूल अब कैसे रिए सिकला पत्तिकों नी एक नमब नसा बाज अबे दोल ठालीक बाज रिये हाथ में लिडी तलवार रोड माद बखन हो जो आलो यह तलवार घाली खाक में देखो रोड माद बीन बढ़ियो जारी यह तलवार घाली खाक में आप अप आप अप अपर अपर कर यह बन्दणिन जान कोई क्या दियों एक नम्र गुटका बाद्या रोड मादे बीन बढ़ियों तमा कू को खवें ने मौड माल दा मुड़ा हो ने काई जरूती कुटका हो ने बनदडिन जाने कोई कर दियों बनदड़ी वीने मारा पई को नी एक फूट रोचोर वी ने पर आ दी कि हमेड़ा रमेन के आओ एक काकी है आया मारी बनदड़ी कटे मारी बनदड़ी वह हाट आप पड़कन के के गुड़का नसा क्यों करिया रोड माता है क्यों खाय गुड़का बीन बनियोड़ो एक गुड़का छोड़ दे दो साल उपाज जो साम उगिवा होई और भेर कटी बीन देका ये नसा करता है सतनों ये हाल होता है ये बजन संधिया इसलिए मैं न चला फैसे लोग के महार्वाड़ी आपी बोला वे 聽 रुशेर मार्वड़ी जिन एक मार्वड़ीकैल कटी में पूरो वी्शकीं में मंचानी कि खालर न स्राग सिटेंसरी आटमीस प्रकर काता हूं विनकर ने ह्मार्वारी ने चृदय खेंब र को छिडह varias życie प्रकॉड पर पात्रिंगा कत्रिंग लेगा है अईयो क्या रमना मालमने राग या सूर्मा पपलेट या काली चरणा या मारा मेर्को नुद्ट मारवडी के कैयो मारवडी गुस आयो मद्रासी लेपरों कि अइया मैं वह थे अच्छा यह अच्छा अच्छा मेरे को मारा चुछ नहीं मेरे बीवी को मारे तेक पितर को देखता है लोग रीयारत तंग केला तुकृत थैद हूं क किया लगा नहिनाों नियुलर nee ऐलोग किरीया थैद में तुफा य्टी अंगर मैं वश्तCar अप्र म्र मिंदह़श्त है सही जीडला भूट है विटा बैढ़लाइज आदमी आपर सपर आयो रेल्गड़ी मिच उत्र गो और भी लोग सपर करता है विने मजदस ने पूचो क्या रहना यह मार्वाटी तेरे दिखाए ना यह थोग्रे को मारा मेर को घरपर चीडाता जी यह सब मेर को घरपे चीडाता के क्या चीडाता यह सब वोलता जबी भी तु अकेला घर सें बार जाता तो मार खांगयाता मेना पूरे खांधान drilled एक गयले खुट हैं वोले रामस्हापीर की जह बगद फरन ह capaz तोटा बच्चा सहता नी करें महाबाब जादा बच्चा दिक पक्ष लिया करें अगरी चरिया चाहा करें देख अबे बच्चा सहता नी करें और बच्चा देख महाब जादा बच्चा दिक पक्ष लिया करें अबे मदराशी लो बेटो सिंधि टीवी देखंज आवे तो बच्चाए को नुख्सान कर तो शिंदी आने मदराशी ने क्या वरी इस आई तेरी बेटों संझा या ता बडा बदमाट से तरह बेटा मदराशी क्या यह मैं इंगा उंद्र लेंगा पत्र लेंगा यह मेरा अधर नहीं तरह बेटेको आया मैना बोलाना मेरा चोटा बेटा पागल पागल दिमाग करा आप समझता नहीं रहा है अचा छोड़ो भई तीसा दिन भेट भाटो लेने काज फोल देशाधी चार जाव नुक्सान शिंदी बड़ो गुसा वे गुसा वां के वरी समझा तरह ब बेटा पागल तेरा बेटा पागल है तो भी घर का सिसा काई को नहीं तोड़ता पागल है तो भी घर का सिसा काई को नहीं तोड़ता आयो आमा इतना पागल नहीं है इतना पागल नहीं घर के मामले में समझता तो यह अपना सब घर का मामला है और आज कलाकार हम सब एक पर दमेजी का भी वहती बढ़िया सयोग्रा दो हजार फाजा जो भी दिया लेकिन मैंने ज्जादा पैसा नहीं कमाया लगपती करोर पर नहीं हो किता है यह दागी कप्राद यह की है समय समय पे होते समय समेरी बात अरे सजनो एक समय रोदीन बड़ो तो एक समय री राथ यह आप लोगो गाशिवाद है मैं ज्यादा पैसा भी कटा नहीं किया लेकिन थीक है जो घर बनाया हूं और मेरे पाइब भुड़ा पे मैं आप लो ताले बजये देखिये हमारी जो पैचान बनाने वाले ओम जी अचार्या जा आसाम गवाटी बैंगलोर मेर को चारोतर भीजे थे जैन प्रोगर्म भीजे थे और यह अगर यह एलों सब्सक्राइब नहीं होते तो कलाकर का नाम उजागर नहीं होता कलाकर को उभारने के लिए अब के लिए एलों सब्सक्राइब मारे चन्दन सिंग जी के लिए जोगत ताले बजा दिल खूल कि और ओम जी अचारे के लिए धनियवाद सभी को बहुत बहुत धनिवाद बोलिया भगत और भगवानी की जय हो सभी वक्तों की जय हो दन्यवाद देखे यह आदमी किता हुश्यार है इसने कलाकरों को ओड़बा भी दे दिया कि कभी मुझे पांसों दिये कभी अजार दिये और आगे की फिल्डी की जमादी के बुढ़ा पे मेरा ध्यान रखना एक बार चांगा भाई जगदी इस परजावती के लिए जोड़ात तालिया वजा कर आप लोग बंदन करें बागी साहब आज के समय में असी गायब है दुनिया में आदमी के इतने टेंशन है लेकिन इस ह अश्य कलाकरों की वज़े से हाँ सभी कलाकरों की चेहरे पर मुस्कुराट आई है मैं चांगा एक बार जगदीस दी का जोड़ात तालिया मजा करा अब धन्यवाद करें और आईए अब अवार्ड फंक्शन को हम यही विराम करते हैं देखिए अब एक अवर्ड बाकी है और वो है संगीत के शित्र में वादन के शित्र में और वो नाम है जो आप सम्की जुबान पर है और सभी कलाकर ऐसा कहते हैं कि पहली बार जिसके आप कीबूर्ड कहते हैं उसको इदि जागरन के मन्च पर किसेने सबसे पहले लाकर गमेती एक बार जोड़दात तालिया बजाकर जोदपुर सहर में भी रास्ते हैं और आपने आज नहीं लगबग 35-40 वरसों से संगीत के सित्र में अनेक भजनों को इन्होंने संगीत दिया अनेक फिल्मों में इन्होंने संगीत दिया और अनेक कलाकारों के साथ कीबोर्ड आ साथ लक्ष्मीकान जी गमेती को हम सब लोग राजे इस्तरी विश्म पितामा संगीत रतना वर्ड गोलोगवासी माली चमरलाजी गहलोट की पावन स्मर्ती में उनकी धर्मपत्नी चितरलेका गहलोट जी की पावन स्मर्ती में मा मरुदर फिल्म और रिकॉर्डिंग स्टूडियो और राजस्तानी कलाव और संस्कर्तिक संस्थान जोद्पूर के संविक्त तत्वावधान में ये अवार्ड आपको प्रदान कर रहे हैं एक बार लक्ष्मिकान जी के लिए जोड़ात तालिया मजाकर आप लोग धन्यवाद करें प्लारे लक्ष्मिकान जी पूरे गहलोत परिवार की और से हमारे इस पूरे कारिकम के डारेक्टर स्री हेमंद गहलोत जी हमारे इस पूरे कारिकम को और्णाइज करन में इनकी बड़ी भूमिका रही हैं मैं चाहूँगा हेमंद गहलोत जी का एक बार जोड़दा तालिया वजाकर आप लोग धन्यवा चले बहुत अब माता जी मोहिनी देवी जी कहते हैं गुंगरु को जनकार दू ये संबव नहीं है फूल को खुश्बु दू ये संबव नहीं है आप तो स्यम भगवान के दियवे उपहार है आपको उपहार दू ये संबव नहीं है तो आईए लक्ष्मिकान जी का जोड़ात तालिया वजा कर आप लोग स्वागत करें महंदर सिंग्जी पमार जिनके साथ कहीं वर्सों तक इन्हों ने काम किया है हाँ 64 जोगणी में इन्हों नहीं बजाया है सबसे पहले तालिया हुझा एक बार जोड़दार हाँ चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका सभी कलाकार बंदों से निवेदिन करूँगा कि आप सभी अपने इस्तान पर बिराज हैं गहलोत परिबार से भी निवेदिन करूँगा वो भी अपने इस्तान पर बिराज हैं और आईए संगीत के सित्र को हम आगे बढ़ाएंगे हमारे बीच में राजू जी माली बालोत्रा से आये हैं उनकी हाजरी एक बजन के बाद होगी एक बजन के बाद आसरी कुल्दीब ओजाजी का बहुत स्वागत रभिरंदन है सभी भी राजे हैं चले भजन गाने के लिए मैंने विदन करूँगा बालोत्रा से बधारेशी शाम पालिवाल जी बाकी सवीक अलाकार अपने इस्तान पर भिरा जाएं अब मैं शाम पालिवाल जी जो बालोत्रा से बधारे हैं चले मैं शाम जी से पहले धिनेश माली जी नागोर से आप अधारे भजन गाने के लिए स्री दिनेश जी माली नागोर से एक बार जोड़दा तालियान दिनेश जी माली आजाए मंच के उपर एक पांचों अवार्डी एक बार मंच को उपरा जाए जिनको आज बिस्म पितामा संगीत रतन अवार्ड से सम्मानित किया है वो करपय करके एक बार आजाए ओम जी भाई साब कालो राम जी प्रजापती लक्समी कान जी जगदीश प्रजापती जी दुर्गा जी परिहार एक बार मातार जी को एक मेनड़ के लिए दखो तब तक दिनेज माली जी से निविदन करूंगा कि वे माइक्रोफोन पर बदहार जाए एक बार बैसाब एक फोटो गुरुप फोटो सब का हाँ जल्दी आ जाए लक्समी कान जी कालो राम जी दुरुगा जी महेंदर सिंधी परमार साब सब्सक्राइब एक लाइन में यह सबी आज वो सक्सित हैं जिनको भिस्म पितामा संगीत रतना वार्ड राजिस्त्री पृस्कार से सम्मानित किया गया है मरदर फिल्म और रिकॉर्डिंग स्टूडियो राजस्तान कला और संस्कृतिक संस्तान राजस्तान संकीत और नाटक अकैदमी और गहलोत परिवार के तत्वावधान में गोलोग वासी माली चमरलाल जी गहलोत की पावन इस मरती में चले बहुत प्रिंट मीडिया और इलक्ट्रोनिक मीडिया से पधारेवे सभी पत्रकवार बंदुआं का बहुत बहुत स्वागत और धन्यवाद है यदि जो कलागार बहार से पधारे हैं और आपने भोजन नहीं किया तो जोट्वॉ रवला ने करण देंद् ‫ृट को नहीं है। बाहर से जो सज़न पधारे हैं यदि भोजन नहीं किया तो कता करके दाहिनीत्र पधार जाएं चलिए दिनेश माली जी माइक्रोफॉन पर माली छमरलाल जी गहलूत की समर्ती में आज की भक्ती जागरण में की माली एड़ी की समर्ती माली एड़ी लिप माली लुख में आज की समर्ती रचशना भल में आज आज की समर्ती जागर उड़ी की समर्तुच्ट्र ये की समर्ती में üzerine all mice बालो, बालो, बालो बालो बालो, बली सत्त गुरुदे भाग्वान के जैर lunar बालो, बालो बुली सत्त गुरुदे भगवान के जैर बुले सियावर राम चंद्र भगवान की, बुले भक्त वस्तल भगवान की, बुले गंगा मैया की जै सरुपर्तम, जिनके निमीत आज हम सभी यहां एकतरत हो है, हम सभी के प्रेणा दाई और जिन पर लगबग लगबग, लगबग नहीं, लगबग सोपर्तिशत, हर कलाकार पर जिनका अशिरवादरा स्वर्गिये मालिक छम्रलाज जी गेलोद की स्वर्गिये आत्मा के चरणों में वंदन करते हो है, समक्ष विराजमान सभी गुणी जन, समक्ष विराजमान सभी गुरु जन और समक्ष विराजमान सभी ससंगी जनों को प्रणाम करते वे, विल्कुल कम समय में मैं अपनी हाजरी कुछ एक दो पंक्तियां का कर आज की सभा में देना चाहूंगा, धन्यवाद राण। हात जोड बंदन करूँ शरण निवावू सिश्च ज्यान भक्ति मोईदी जियो परमपिता जगदी प्रथम वंदन गुरु चरण रज जिने अगम की गम लखाविये गुरु ज्यान दीप प्रकाश कर पट खोल दर्श दिखाविये जेई कारण सिद सादक मुनि जन पचे सोगुरु क्रिपा से पाविये अके मूरति आमि सूरति तामे जाई समाविये किसी भी व्यक्ति की कमी यदी जीवन नोती वो पूर्ण नहीं होती लेकिन फिर भी एक मन में एक इच्छा उती हुसी इच्छा संतों ने वो सुन्दर शब्दों में लिखा और क्या का नदियारा नीर समरा रोकने बताओं हो घणा दिन सोलियो रे अब जाग मुसा फिर जाग घणा दिन कर दो जाग सके तो जाग मुसा फिर जाग सके तो जाग घणा दिन सोलियो रे अब जाग मुसा फिर जाग घणा दिन सोलियो रे अब जाग मुसा फिर जाग के फिर जाग मुसा फिर जाग मुसा प्रिणा झाग मुसा जाग मुट्पया जाग ओ पेला सूतो मात गरभ में उल्टा पाँव पसा पेला सूतो मात गरभ में उल्टा पाँव पसा बोलव चनिकरी बाहर आयो बोलव चनिकरी बाहर आयो दूले गयो किरतार चनम खारो हो गयो रे अब जागी मुसा फिर जाग धनागी सोलियो रे अब जागी मुसा फिर जाग पूजासू को मात गोद में हस हस दाग दिखा़ बेन भाण जीने नूत जिमारे बेन भाण जीने नूत जिमारे गावे मंगिला चार नागे अरो हो गयो रे अब जागी मुसा फिर जाग धनागी सोलियो रे अब जागी मुसा फिर जाग पहला सूतो मात गरब में और दूजा सूतो मात गोद में और जून्यू समय भी ते टाबर थोड़ो सो बड़ो हुए गर का चिंता गर परणा देना तीजी बात कभिर दाजी लिखिये ओ तीजासूतो किरिया संगी में गण बिच बापसा तीजासूतो किरिया संगी में गण बिच बापसा जो मन पची सा हो गयो रे खस क्यों हो जाल उम्बर खानी जारखी रे जाग मुसा फिर जाग खाना दिन सोलियो रे अब जाग मुसा फिर जाग अब जाग में अपरा जीवन में सोचे की करनूं की करनूं की करनूं लेकिन सोस्ता सोस्ता उमर निकड़ जाया करें और एक गोध बड़ी प्रेणा हम सभी को दे गए चमर्लाज जी के लुट की जीवन के उम्र के हर पडाव में उन्हों किया आगोनी के वह वह वा करनी नहीं जब तक शरीरे काम करता गया उसी बात को उन्त में कभी नाज यह माराज ने लिखा क्या का ओ चोथा सूप समसाना में लंबा पाव पसार जो था सूप समसाना में लंबा पाव पसार कई कबीर भजी यो नहीं रे कई कबीर भजी यो नहीं कने अगनी में दीनों दार दार अरो हो गयो रे अब जागी मुसाफिर जागी अना दिन सोलियो रे जागी मुसाफिर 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 जागी मुसा उत्तर प्रदेश यूपी से एक बहुत बेतरीन भजन गाई का रश्मी निशाद आपके बीच में पधारी एक बार उनका भी जोड़दात तालियां बजाकर आप लोग स्वागत करें रश्मी निशाद का बहुत बहुत स्वागत रविनंदन है साथ ही मैं निवेदन करना च चाहूंगा आप सभी के बीच में जोदपुर के बहुत बड़े युवा छात्र राजनीती से लेकर अब तक जिनोंने बहुत सारे लोगों के दिलों में पैट बनाई हैं स्री सुभास गहलोद जी भाजबा के युवा ने अता एक बार उनका भी जोड़दात तालियां स्वागत करें स्री सुभास गहलोद जी का साथ ही मेरा निविदन रहेगा स्री अखे सिंग जी गहलोद आपका भी बहुत जोड़दा तालियों साब सब लोग स्वागत करें अभिनंदन करें मैं सोनू सिसोधिया जी को माइक्रोफ़न पर आमंत्रत कर रहा हूं और स्री राजू माली जी से निविदन रहेगा कि वे मंच को पर बदा रहे हैं स्री राजू जी माली बालोतरा से युवा और बड़े अग्रेश्यू उद्गोशक है आप बिराजी अभी एकल स्वागत के लिए आपको बलाएं अभी गाएन के लिए मैंने वेदन करूंगा सोनू जी सिसोधिया चले राजू जी माली साब तालिया बजा कर स्वागत करें आज कल के इनके राष्टवादी वक्तव्यर भाद प्रचलित है तालिया बजा एक ब भारत माता की भारत माता की सेरो की तरह बुले दुनों मुठी बांद करके भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे जैजै श्री राम जोतपुर जोदाना की पावंधरा और इस पावंधरा पर एक ऐसी महान सक्षियत जिनाने राजस्तानी नहीं अपिदू संपुन भारत वर्ष को कला के शेत्र में जिनाने नया आयाम दिया है ऐसे चवरलाल जी गहलोत के लिए मैं चाहूंगा एक बार पूरा सदन जोरदा ताली बजाए वैसे हम तलवार बजाने वाले लोग है लेकिन आपकी तालिया बहुत कमजोर है एक बार चवरलाल जी के लिए दोनों हाथ खड़े करके जोरदार तालिया बजाए आप सभी और इनके पुत्र रत्न हिमंत जी ने अपने माता-पिता के प्रती जो सेवा और स इपल राग है पिता से ही मा की छूड़ी बिंदी शुआग है पिता है तो संसार के सारे सपने हैं और पिता है तो बाजार के सारे खिलोने अपने हैं गरीब हुम अगर जरदार deste नहीं मिलता और जमीन भूर मकार से नहीं मिलता अरै बाताτο का प्यार जोद पूरकी बाजर में नहीं मिलता तुम्हेमन जो स्वागत मांच सम्मान इस मंच पर किया गया है तो मैं चाहूंगा एक बार दोनों हाथ खड़े करके एक बार ओम जी आचारे के लिए जोर दार तालिया बजाए क्योंकि हम तो निच्छे बैठ करके सुनते थे पद लेकर मद में आना उनमाद है हद से बार हो जाना प्रम सोनु जी सिशोदिया अपनी हाजरी दे रही है हलो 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 स्री नवरतन सिंगी रावल पधारे हैं आपका बहुत स्वागत तरह विरंदन है आईए वरतमान में भजन गाई को में एक युवा प्रतिभा जो पिछले कई वरसों से राजस्तान की अनेट गीतों को राजस्तान के भजनों को राजस्तान के मंचों पर सुसोबित करती आई हैं और वो हैं आप सभी के वीच में सोनु सिसो दिया जी हलो हलो राम जैसी अराम सरप्रत्थम व्यास्पेट को प्रणाम मात्विता गुरीजी के चिर्णों में बंदन सुरो की देवी मां स्वरसती मां शार्दी के चिर्णों में बंदन पधारे वोए तमाम कलाकारों के चिर्णों में बंदन में आज की शाम यह द्वित्य वर्ष है माली च्छवर लाल जी कि पुर्णी स्मर्ती में यह पूरा कारीक्रम रखा गया है गैलोग परिवार का बहुत बदाभार वेक्त करती हूं ज्यादा समय नहीं लेते हुए सभी से आग्या अनुमति लेते हुए मैं आपके शिमक्षी एग और यहन के बिस्तुदी दूंगी भूली स्वर्ग्य अमर आत्मा की मात पिता सत्त गुरुदेव की जय हो लेख अनुम अनुम ओड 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 मिले नदू जीवार बंदे मिले नदू जीवार चदरिया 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 मिले नदू जीवार ओड रखना इसे संभाल चदरिया मिले नदू जीवार ओड रखना इसे संभाल चदरिया मिले कर दूज जीवार इसे रखना मिले ना तू जीवार बंदे मिले ना तू जीवार चदरिया मिले ना तू जीवार बंदे रखना इसे संभार चदरिया मिले ना तू जीवार वो बंदे रखना इसे संभार इस चदरी के दस दरवाजे उसमें बजीते डोलारीता से इस चदरी के दस दरवाजे उसमें बजीते डोलारीता से बासुरिया बासुरिया करे सासो की गुजार वो बंदे रखना इसे संभाल चदरिया वो मिले ना दो जीवार वो बंदे रखना इसे संभाल चदरिया रखना इसे संभाल बंदे वो रखना इसे संभाल चदरिया मिले ना दो जीवार वो बंदे रखनाई से संभाले चत्विया मिले ना दो जिवार वो बंदे रखनाई से संभाले वो अजब अजबी है रंगे उसमें वो छोरा सी लाकितारे अजब अजब है रंगे उसमें वो छोरा सी लाक है तारे उसमें चौरा सिलाख है तारे उसमें ओ तारों को तारों को तारों को ओ फिनना पड़े कही बार ऑ बंदे रखना उसे संभाले छत दिया ओ मिलेना तो जिवा ओ बंदे रखना उसे संभाले लखना उसे संभाल बंदे और लखना उसे संभाल लखना उसे संभाल बंदे और लखना उसे संभाल लखना उसे संभाल इस चादरी को मैली ना कीजे जूकि तो ही धरी इस में है इस में है इस में है भगवंते का वाद लखना उसे संभाल बंदे और लखना उसे संभाल चदिया मिले ना दो जिवार बंदिर रखना इसे संभार एक आह भरी होगी हमने न सुनी होगी जाते जाते सोने आवास तुदी होगी एक आह भरी होगी हमने न सुनी होगी जाते जाते सोने आवास तुदी होगी आए दिल में रह गई बात जल्दी से छुडा सर्यात कहां तुम छले गए चित्थी ना कोई संदे जाने वो कौने सबे जहां तुम चले गए जहां तुम चले गए जहां चले गए करें करें सोनु से सोधिया जी के लिए बार जोड़ा तालिया अप लोग बजाए भात बेत्रे नियनों ने गाया और अपने अस्तित्व का बोध और किसी से बिछुडने का दर्द क्या होता है वो इस भजन के माध्यम से आपको सुनने को मिला क्योंकि जिसको नहीं है बोध तो गुरु ग्यान क्या करे और निजरूप को जाना नहीं तो पुरान क्या करे क्या करें एक बार में चाहूंगा जोर्दात तालिया वजाकर आप सब लोग स्वागत कर अभिनेंदन करें आईए जो कलाकार हमारे बीच में आए भजन गायक संगीत से जुड़े नर्त अभिने वीडियोग्राफी या अने अनेक प्रकार से जनल ने राजस्तान की कला और सं स्कृति को आगे बढ़ाया ऐसे कलाकार हमान संवान और करवाना चाहूंगा सबसे पहले मंच पर आमंत्रित करूंगा तकत सिंग जी जिनका नाम ले रहा हूं जल्दी से मंच पर आ जाए तकत सिंग जी उसके बाद मेवार से पधारी राणी रंगीली जी पधारे मंच को पर स्री लाल जी राव श्री लाल जी राव मैं हेमंत गैलोट जी और गैलोट परिवार से निवेदन करूंगा कि सबका यथा योग के सम्मान स्वागत किसको गुलाओं स्वागत करने के सम्मान के लिए आप आजाओ उनों पर तगत सिंग जी राणी रंगीली जी लाल जी राव स्रीमान सज्जन सिंग जी गहलोट प्यार जी के निर्देशक डाइरेक्टर सज्जन सिंग जी गहलोट स्री सुबास गहलोट जी और अखे सिंग जी गहलोट से निवेदन कि मंच को प्रपधारे पदार जो एक बार, जोड़ना तालिए अपलोग बजाएं डिवन नेता रहु पंदार जाएं सबसे पेले तकट सिंह जी इन वन लाँ पाप पधार हैं जल्दी से तकट सिंग जी जिन्गों ने आज अपने भजन की हाज्रिव आपके बीच में दी शॉल प्रसलस्ती पत्र और एक इसमर्ती चिन के रूप में एक बैग आपको प्रदान किया जा रहा है थुरा जल्दी करावें तकत सिंग जी उसके बाद बेवार से पधारी रानी रंगिली जी रानी रंगिली जी आ जाएं महनदर सिंग जी आप ही आजा दे पधार हो एक बार तालिया बजाएं कोवर महनदर सींग जी लिए हाँ थारो सवा dul रही है तालिया उनके लिए बज़री है उसके बाद लाल जी राव पधार जाएं हाँ सुबा सी थोड़ा आके बदाने अब लाल जी राव कुमर महंदर सिंजी बढ़ार जाएं उसके बाद कुमर महंदर सिंजी का सम्मान कर दें फिर मैं सजन सिंग जी के हलोग से निविदन करना चांगा मंच को पर पता रहें सजन सिंग जी के हलोग चले बहुत जोड़ा ताले बजाएं अब स्री सागर जी माली सागर जी माली पता रहे दें उसके बाद राजुजी राठोड पाली से पता रहे दें सागर जी माली राजुजी राठोड फिर भामार अली जी वीकानेर से भामार अली जी थोड़ा जल्दी बढ़ा रहे हैं कि फड़ा पड़ा के दो इनको तक हो जाए सम्मान की क्योंकि बहुत कलाकार है उनकी प्रस्तूतियां बागी है हाँ जल्दी से राजुजी राठोड सागर जी माली भामार अली जी इनका सम्मान हो रहा है अभी राजुजी राठोड अब यह तो बोल आप सकते हूं मैं नहीं सकता है श्री सागर जी माली हाँ रसिया मालम क्या बात है सागर जी माली के बाद में अब निवेदन कुरूँगा भामार अली जी भीकानेर से भामार अली जी भामार अली जी के बाद जितेंदर सीवा जी जितेंदर सीवा जी और गनेश सौलंकी जी गनेश सौलंकी जी और जितेंदर सीवा जी गनेश स्टूडियो से उसके बाद त्यारे लाल जी त्यारे लाल जी बढ़ार जाएं हाँ गणेश शौलंकी जी गणेश स्टूडियो आख लिया चौराया हाँ चैंज कर ले ना कोई ने गणेश शौलंकी जी के बाद में प्यारे लाल जी बढ़ार जाएं प्यारे लाल जी बढ़ार जाएं उसके बाद प्रकास दादीच जी ये सभी जिनकी प्रस्तूतिया हो चुकी हैं प्यारे लाल जी के बाद में प्रकास दादीच जी उसके बाद स्री महेंदर सिंग जी पमार महेंदर सिंग जी पमार की क्या वाद प्रकास दूपूइस के बाद आजाएं माव वैश्नवजिव मेहंदर सिंजी पमार का सम्मान हो रहा है हीमा वैशनव जी उसके बास सोनु जोसी जी जल्दी आजा जल्दी आजान सोनु जोसी जी हीमा वैशनव जी स्री नटवर जीतड़ा और कमल दोनों आजाएं जल्दी से अब मैं बस सोनु जोसी जी अब मैं शाम पालिवाल जी से निवेदिन करूँगा आपकी मन्ज को फिर पढ़ा रहे है ताले मजाएं एक बार जोड़ार दे सुनु जोसी जी का सम्मान जिस जो जैसा सम्झें आज सोनु जोसी जी कोई नी प्रसस्ति पतर बदल देंगे बाद में हाँ है मंजी इनका शोलोडा के श्वागत के कमल और नट्वर जी का कमल जी और नट्वर जीत्रा जी आईए अब मैं स्री स्याम पालिवाल जी को माइक्रोफान पर आमांत्रित कर रहा हूं राजस्तान की संतों की बाणिया देशी भजन और बिलकुल माराणी जालोर और माडवे रांचल में जिन जिन संतों के माध्यम से भक्ती परवान चड़ी उन सभी संतों की बाणियां को गाने वाले परमाधरनी शाम पालिवाल जी आपके बीच में माइक्रोफान पर उपस सब्सक्राइब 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 हलो थोड़ा सबढ़े ने पुलिष्यावर राम चंद्र भगवान की उमापति महादेव की जग जननी जग तंबे मात की काड़ा गुरा वहरुनात की स्रीयाजमान घर्यावतार की जितने भी गुणिवान विराजमान है प्रकाजी माली, मेंदर सिंग जी पवार, गजंदर जी राव, दिलीप जी, कुल्दीप जी घोजा, मेंदर शिंग जी राठोड, और बैन सोनो जी शुषोर्या, बैन सोनो जी रावना, निलम शंग जी, एमा जी, और जितने भी विराजमान हैं आप सभी मासा और सफी के फुत्रों में सभी के चरणों में मेरा वंदन कोई परकार के तुरूटी वह तो अपना बच्चा समझ के माप केजिएगा नवरतन सिंग्जी रावल और जितने भी वक्त विराजमान है दे राव शियार जे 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 स्थी राव शियार आपके मोनेटर बहुत कम आरे तोड़े मोनेटर को बढ़ाए एक दो तीन चार पांच छे साथ आड़ नो दस लगे हुए सिंगर बिल्कुल कमारा है फ्लीज आप से निविदन रहें इता लागोड़ा दमागों पढ़ना चीजे ते मेड़ताता गवाज आणीची नीरा बहुत काना तो अना दनिवाजिए सियारा मेरा मेरा जे जे शियारा जय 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 शियारा देखें यह आज का जो मंच है यह मंच हो चै रामनिवाजी का मंच हो गजनर भाई बावजी की वर्सी करते हैं कि यह उन सक्षित का मन्द चे में मापी चाउला आप सबसे पहले आप सभी से कोई भी तुरूटी हो तो अपना बच्छा समझ कि माप कीजिगा कापिया से राजस्तान के जोद्पूर के हैं से बजन गायक हुए जिसे हम कलाकार नहीं बोल सकते हैं बजन गायक बोल सकते हैं क कलाकार मोर्तिकार चित्रकार इस सब अलग अलग होते हैं कलाकार कोई कला बताता वो कलाकार होता है मोर्तिकार एक मोर्ती बनाता है चित्रकार एक चित्र बनाता है तो इस सब अलग अलग पद्मी दीक है और आम यहां पर जितने भी बैटे हैं इनमें से कई गायन करने वाल प्रामनिबाजी राव हो, चाहे मोन जी जालासाब हो, बागिर जी शतार हो, दनाबार्दी जी महाराजो, चभर जी माली हो, बहुत सारे शारे चानलों महेंदर सिंग जी पवारोरो, इनका जिस्समें समयता, वह बहुत संदर्त love शमयता, बहुत अक्च्छा समयता, आज से 20 स साल पीछे जाए कि पहले भी मैंने का कि मैं मापी चाहता हूं आप से कोई अगर शब्दों में तूटी वो तो अपना बच्छा समझ कि माफ की जा कि पीछे जाए बीच साल पहचे तो परा पसंती मदा और बेकरी कि सिंसे सिर्फ इंसे बाते होती थी तो कोई लोग आज क्याते हैं कि आर समय हो गया और ये आज काल तो ससंग है नहीं आज काल तो इवेंट हो गया और ये तो मनुरणजन का भिशे हो गया है तो ये हमारे सनातन धरम के लिए बड़ी दुरूबाग्य की बात है जिसे ये इवेंट समझते हैं जिसे ये संभेज ती है हमारे सनातं द्रम के लिए घरा अंब बटě बड़ी बड़ी बाते कर देम ठे कि यह करना चीए वो करना चीए किसी ने सोच Auto वर्तमान समय में सचंग क्या हाल है इस किसी ने सोचा की सचंग कॉन सी दिसा जा रही है मैं इतना जैनी नहीं ने हो लेकिन दुख जरूर होता है कि कहीं क्या कुछ हो रहा है तो तकलिफ जरूर होती है कि हम सनातन दर्म से लेकिन इसको रोक नहीं सकते क्योंकि हमारे साथ कोई नहीं इसलिए रोक नहीं सकते आप बजन बले चार काओ, दो काओ, एक काओ लेकिन बजन को बजन के घर में गाएंगे कोई कहते यार के पपली यही मांगती पपली क्या मांगती है गाने वाले तो हम है हम जो पुर्षेंगे वो पपली करण करेगी वो करण करेगी साब और राम निवाजी जी ने अपने जिन्दकी में प्रस्तन जिन्दी में क्या किया मेंदर सिंग जी ने अपने प्रस्तन जिन्दी के में कुछ भी किया हो लेकिन बजन ख़रा गया साहब भजन गया उन्होंने इसलिए ये सशंग आज तक चल रही है और हम मंचों पर क्या करते हैं आप खुद देख लिए मैं किसी का नाम नहीं लोगा लेकिन हम मंचों पर क्या कर रहे हैं ये सब थोड़ा सा जरा सा सोचिए तनिक विचार कीजिए कि हमारे सनातन दरम की जाजम ये सनातन दरम की सशंग किस दिशा में जारिये किस तरब जारिये साब और थोड़ा सा विचार कीजिए आप मैं इसलिए बोल रहा हूँ ये कि ये मंच बोलने के लाइक है अपने कताई सुनी होगी घर आये सेट सिंगाल के परमकाज के पीव अरे क्या विदी कउं शंत की सुनो रामराजीव ये मोची जाला साब के काईड़ी चिसमें शवर जी ने हुकारा दिया हुआए कही आसे भज़न है कही आसे भजन है जिसमें अबलारो माहरो चाई रामनी वाजी ने काया चा मोच जाला साब ने काया ये बीरा परारे मरोला विश्वावी से ओची उमर में थोड़ो जीवणो पांडू अमर होयारे कुणरे मावाई लेवो हबोडो हरी रे नामरो ये क्या ये औरिनल्टी है अमारे राजस्तान की औरिनल्टी है साथ इनको आपकी हिच्चा है तो कहिए लेकिन अपने पास तो जुरूर रखिए कोई ऐसा हो भी सकता है जो आपको कहेगी ये काए कौन सा ए वड़े लो लगायो पांचे पांडिवारे जी अरे वायो रे पुनमरी रे राखो ए दूदाद यांसू वड़लो सीची होने मडलो सीची हो जी ये क्या है पांडवो का डोड़े साब जो मोंजी जाला साब ने गया हाँ से तीस साल पहले ताली बजये ऐसे ऐसे बजन गायकों के लिए आप क्या करते है अपने प्रस्तन जिल्न की में हमें उससे कोई लेना देने नहीं लेकिन ससंग का भिगाड़ा होता है मैं कोई ससंग सुदार्दे वाला नहीं हूँ लेकिन तकलिव होती है कि ससंग कौन सी दिशा जा रही है एक गीत आया है कंटी पर मोर बोले पनपा बंड़ी नहीं बोले बड़ी सरम की बात है कि मंचों पर लोग इसे गाते हैं कि कंटी पर मोर बाले और मोले नहीं माता जी नहीं बोले अरे माता जी नहीं बोली हो वे तो तो थूमटे गाव तो ही गुन भाई बोले तो शब्द का अनादर कर रहे हैं उन्होंने क्या क्या हमें उसे ब्याव के गीतोंने क्या क्या हमें उसे क्या लेना देना तो प्लीज मैं आपका सबसे छोटा आपकी चरणों की रज हूँ आप ससंग को ससंग की दिशा ले जाए यह कल तो लोग बोलेंगे कि stage पर कपड़े उतार कर गाई है क्या आप गालेंगे क्या कोई है साघसा कर सकता लेकिन Satsang को Satsang कर में जाएए क्यूंकि अम काफियासे यहां भक्त बैटे तुष सनातन धर्म से हैं अगर हम भी हमारी धरम की रक्षा की करेंगे तो इस दुनिया में कौन है जब हमारे दर्म की रक्षा करें बताइए आप इसलिए यह आज चवर जी का मंच और चवर जी के एक सबसे बड़ी खाशियती कोई भी होता तो वह मुझ पर बात सीधी बोलते थे चवर जी माली के सीधी शक्तिक बात बोलते और कले जी को लगने वाली बोलते थे तो थोड़ा ता तनिक विचार करिये अभी बैन एक बजन गया सोनु जीन बड़ी सोनु शिशोद्यान बड़ी उच्पोटी का वो बजन गया चदरिय वाला अगर उसके बाद अगर उसको समझने वाला कोई है तो ऐसे शंतों के शब्द ये परोशे ऐसे क्योंकि जो दु इसलिए आपका च्छोटा सभाई हूँ आपको को तूटा सभाई हूँ अगर मेरी बातों से आपको तूटी लगी हो तो अपना बच्चा समझ कर अपना च्ोटा सा भाई समझ कर माफ कीजिएगा इस दो पंती पृस्तुत करके आपके बिजमें पृस्तुत करा हूं पाथ हुए माली लिक्मिदा जी महाराज हुए उन्हाने बड़ी सुंदर बात देखी मैं पंती इस्ताई करना क्यों कुछ समय मैंने ले लिया है यह मारी सुरता समझ कर भोले रे अंतर राप पड़दा होले अंदर क्या बोले भाई यह मारी सुरता समझ कर भोले रे अंतर राप पड़दा भोले रे घट घट राप पड़दा भोले अंदर क्या बोले भाई पुले अपने अपने माध भिता गुरुदेवक्ती पुले आजारमर आतमाटी सुनेगा बोल आल मार मनवा आरे आल मार हंसला आजी हाल मार हंसला नाभी कमल रे गाट रे नाभी कमल रे गाट पुट शत्गुरु मोंडी हाट रे इन गुरु मोंडी हाट यंदर क्या बोले भागी ए सुर्त शबद से सोदो कर ले सुर्त शबद से सोध करले आवे सत्गुरु आपरे मर मिलसी सत्गुरु आप यंगर क्या बोले वागी ये मारी सुर्ता ये मारी सुर्ता समदने बोलरे कट गट रापड़ता बोलरे अंतर नापड़ता बोलरे अंगर क्या बोले वागी ए आलो मारा यंसला ए आलो मारा यंसवा तिरवे नीरे खातरे बसे निरंजन आपरे आप यंबर क्या बोले वागी आरे कुझ गळी में निर्खन लागो जट हिरलो आयो आतरे जट हिरलो आयो आतरे अंतर ला पड़ता खोलरे गट गट ला पड़ता खोले अंदर क्या बोले वागी शुर्त समझने खोड़ी शुर्त समझने खोलरे अंतर ला पड़ता खोले अंदर क्या बोले वागी तुर्त समझने खोले अंदर क्या अंदर क्या बोले वागी दिखे, माली लिख मिदाजी मारा लिखते हैं ये माली लिख मोजी माली लिख मोजी छेत रहे मन सक्त गुरुदीना वेद रहे मारा दिन गुरुदीना वेद यंदर क्या बोले वाई ये अमरत में हूडा परसन लागा अमरत में हूडा परसन लाग मारा निपसन लागो छेत रहे मारो निपसन लागो छेत रहे गट गट रा पड़ता मोलरे अंतर रा पड़ता बोल यंदर क्या बोले वाई कि यह तो मैं सोनों ने जो गया उसका मैंने जबाब दिया है और छवर्जी का इस सारी में फोटू लगा हुआ है वो देखेगा बड़ाई संदर हस्ता हुआ तो एक पंदि छवर्जी के लिए मैं पस्तुत कर रहा हूं ए हस हस मी ठोजगते बोली नोरे हंसला धेरा मी लोला ए बाल कोने प्रेम के साथ में जेका रहा हुआ भांगा तो और भगवान की प्रेमिलेला ना यह मार मन बा प्रेमिलेला ना यह हस हस मी ठोजगते बोली नोरे हंसला धेरा मी लोला ना तो ले हर हर महादेव की ठोजगते बोला ओ पैला जड़सी पानेडा ची पैला जड़सी पानेडा रे बच्चे जड़ारे मूण से काई पान जड़नता देखी में जीट असकई गुपढ़िया वे मोबीती जा वे थारे बीत सी माबीती जा वे थारे बीत सी थोड़ी तीरे बापढ़िया मिठो जड़ने बोली नोरे अंसला फेर मिलोला पानी जड़नता बोली आजी सुनी तरिवरी मातिवा अपते पिछिड़ना मिला जी दूर पड़ोला प्राई मिठो जगने पोली नोरे अंसला फेर मिलोला ना पेर मिलो लाना पात पिता गुर्देव की बापी चाहूंगा कोई गलती होए तो अपना बच्चा समझ के माप कीजिगा थोड़ी सी तकलिब हुई इसलिए बोल दी जागा पागे आपकी जिन्दगी आप क्या करें हमें हमें सिर्फ शनातन धर्म से लेना देना है एक बात और बोल दे तो सिरफ और सिरफ सनातन धर्म से क्योंकि जो शनातन धर्म का नहीं हो हमारे कोई काम का नहीं दनिवाज़ी हलो जैसरी राओ कहते हैं कि असूलों पे आँच आई तो टकराना जरूरी था और जिन्दा हूं तो जिन्दा नजर आना भी जरूरी था मैं तो आया था केवल भजन गाने के लिए लेकिन जब दर्द हुआ तो बोलना भी जरूरी था एक बार शाम पालिवाल जी के लिए जोडदात तालिया आप लोग बजाएं बहुत बेत्रीन बातें आपने कही और बहुत बेत्रीन भजन की प्रस्तुती आपके माध्यम से रही आईए अब मैं सोनू जोसी जी हमारे वीच में संजय पंचारिया जी एक बार तालिया बजाकर स्वागत करें जोदपुर के बहुत अच्छे और संगीत के माध्यम से बहुत मंच के माध्यम से बहुत कुछ इनों ने पाया है और मैं चाहूंगा ऐसे होनहार भजन गाय के लिए जोड़दा तालिया बजाए संजय पंचारिया जी के लिए अब मैं सोनू जोसी जी से निवेदन करूंगा कि बढ़ा रहें और अपनी प्रसुती प्रसुत करें स्वागत अचारी जी से निवेदन करूंगा कि वे अब आगे के संचालन के लिए अच्छान के लिए स्री ओमाचारी जी मंच पर बदहारे हैं तालिया मजाकर स्वागत करें उनका और इसके बाद हम कुछ और कलाकारों का संबान करेंगे इस बहजन के बाद अगा है है हलो है हलो है आट पुट में इपेक्ट दिए ग्राउन बनाना रहावर ट्रेबल देदा है हाँ हाँ जी पहले माइक्रोफोन आपको दिना है आशरवाच चाहूंगी सभी से और वेसे सभी हमारी जितने भी कलाकार हैं उन सभी कुपले साधर नमश्कार बहुत समय बाद लवरतिन भी आप रडाम सत्रा साल हो गया है साधी को और कुछ छेत्र भी अलग हो गया हां बिल्कुल अलग दोरों में दे दिया जान सुगना भाई पूंगल गड़ पूंगल गड़ आगे खाजुवाड़ा और पूरी सुगना भाई बड़ी ओड़ी आसा दर्सन नहीं तर्सुन और बहुत सालो बा पाहें कि वो सारे टिकेट सो मैं करती हूं अल इंडिया में कहीं भी होते हैं तो और यह जग्जिस वया जानते पूरा आसाम और कलक्ता और इनको लेके जाती हूं दुर्गाजी वगारा तो उनके जो प्रोग्राम है आप सभी का शिरौ असे करती हूं लेकिन इसका स्रे हम अरे मेंदर जी भाज साब पकुट एननकी वजह इनकी वज़ा से यह हैं ना मैं ने सकता ऊट निकल गए यह ना उनके आशरवाषर यह जो है इनकी वजह से, मतलब जब इनके साथ जाते थे ना फ्रोग्राम में, घर से खाना भी लेकर जाते थे, कि बेटे बाहर नहीं मिले, रोटी लेकर चलूँगा, वो रोटी आज भी याद आती है, वो रोटी आज भी याद आती है जो वो टिफिन में लेके चलते थे और हम सभी को खिलाते थे बड़ी प्यार से यह उनीक आश्रवाद है और मुझे पता भी नहीं था कि आज प्रोग्राम है भूल गई मैं तो रिकॉर्डिंग के लिए आई थी और वापसी साथ वेज़े जमू तवी की ट्रेंड से मुझे जाना था संजोग ऐसा वाद दो घंटे ट्रेंड नहीं आई में जर्थी बश्तान का वापिस आजा गरते फिर याद आया कि प्रोग्राम है अरे मैंने का मैं भूली गया अलग एर्या हो गया फिर दिमार्ग से निकल जाता इधर आना होता नहीं है और यह कोई संजोग था पर आप स प्रोटी सी कोशिश है त्रेवा लो रिको देदे नो यहां प्रोग्राम किदर है सामने मुझे अभी नजर नहीं हां ओके साउंड ऑपरेटर और पीछे बिखी में ओके ग्राउंड आउट्पुट में बिल्कुल एफेक नहीं हाना है तो थोड़ा दिख लेड़ा ओ कानहा आनि पड़ी में इरेदाँ कानहा कानहा आनि पड़ी में इरेदाँ मोहें चाकरें समझ निहां चाकरें समझ निहां काना काना मारी पड़ी में किरे जार काना को काना हाली पड़ी में किरे जार मोहें चाकरें समझ निहां चाकरें समझ निहां काना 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 कानी पड़ी में किरे जार काना काना कानी पड़ी में तिरे जार जार काना हाण माति खालोहिया स्वेडिं बनालो में छुपालो गुरी समझे ओटो से लगालो मोहना मोहे देख तोले एक भाल काना ओकाना आन पड़िवे तिरे दा काना काना आनी पड़ी में तिरे दा उस प्रभू से अर्दास करते ने कहते हैं ओ पालन हावे निर्गुण र्यारे तुम्रे बीन हमरा कानु में तुम्रे बीन हमरा कानु में हमरी उले जन सुलजाओ भगवन तुम्रे बीन हमरा कानु में तुम्रे बीन हमरा कानु नहीं तुम्रे बीन हमरा कानु में तुम्रे बीन हमरा हाती वे राधा जैसी नहीं में जैसी भी हूँ वैसी में रहूंगी मोहना हो मोहे दीख्वितोलि एक भार्च आनु आ ओ काना निय पडि में तिरिता काना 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 अरि पडिवे तिरिक्वार्च मुहे चाकरे समझी निहार काना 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 कानő पडिवे तिरिक्वार्च मुद्वे तिरिक्वार्च मुहे चाकरे समझी निहार कि अपने सेंगे उसके लिए कि अज़े शोनु जोसी जी का एक बार जोड़ात तालिया वजा कर आप सब लोग धन्यवाद करें और अब मैं बिना किसी वक्त को जाया किये मुईतरा जी भी लड़ा चले गए क्या या मवजूद है चलिए सुनील भाट सुनील भाट से मेरा निविदन वो आ जाया मंच के उपर और बहुत जोड़ात तालिया वजा कर आप सब लोग स्वागत करें सुनील भाट का और उसके बाद रस्मी निसाद तयार रहें अगली प्रस्तुति के लिए आप स्री अमिट जी वैस्टनाव आपका भी स्वागत है भागिर जी डांगी आपका भी स्वागत है जितने भी कलाकार पधारे किसी का नाम में न ले पाऊं तो भी पूरे गहलोत परिवार की ओर से आपका बहुत स्वागत और अभी नंदन है थोड़ा समय का थोड़ा सभी ख्याल लगें आई ये सभी गुरुजनों का अश्रवाद ताप तो बात पिता परमातमा पती सिवा गुरुग्यार इन से इहन मिल चालिये बैवो नर चतुर सुझा जिसने की तंसे सेवा उसका तो बेड़ा पारेड़ा पारेड़ा जिसने दुकाई आत्मा वो डूबता मज़िदार है क्योंकि मात पिता परमात मा मिलते ना दूजी बार है एक ही बार मुका मिलता है भूलो मतीरी बंदा भूलो मती अरी भूलो मतीरी बंदा भूलो मती अरी माता पिता को एहे साने ले ना धान जी बेड़ा भूलो मती अरी भूलो मतीरी बंदा भूलो मतीरी अरी पाता पिता को एहे साने ले ना दान जी बिड़ा भूलो मतीरी मतीरी बंदा भूलो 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 भी में रखियो अरी चब तू बंदा नरिचो नोधरियो अरी हालर योशिदावती धन्निलो नीवार सुनावती भूलो मती री बंदा भूलो मती अरी हो गयो जो हो तेने जावालिरे नादा नुठी बंदा भूलो मती करते होंगा कि दूसरों से प्रेम नहीं करते होंगे मगर माबाप से तो प्रेम सब करते होंगे जो जो माबाप से प्रेम करने कवार दोनों हाथ रहेंगे बिल्खुल जो लड़े करते मैं उनसे वेतर नहीं करता हूँ मेंकर जो प्रेम करते वो दोला हज़ा के एक वाद जोरता चे गोश करें अरे मात पिता गुर्देव की अरिपडारे निखा करें चन्डी मिन्नकी बनायो अरिन लाडा कोड़ा सू धरव्यां देतरायो अजी वासना में रम गयो दूसे जामा जी ही गम गयो पूला मत तीरे बंदा पूलो मत ती नग जो तेरे जामा निरे नादा नजी मिना भूलो मत ती में तो धन्नी जाने हो बेटा पूला मत तीरे बंदा भूलो मत तीरे बंदा पूलो में देतरा पूलो मत तीरे बंदा नंजी मिना तो तीरे नलो अंत में इस बजन के रचेता उस्ताद हमारे ब्यावर के माली पुनम चंजी इन्होंने इस बजन को लिखा माली पुनम चंदी यू समझावे रिमाता पिटा की सिवा दिरती करावे रिसिवा जो करेलो बंदो घनो सुख तूपावेलो आत मा दुखावेलो तूपडियो नार की जाले अरी घूलो मती रिबन्ना घूलो मती वोली अपने अपने मात पिदा गुर्देम की सबसे पहले तो पाईसाब चंदन सिंग जी राजपुरोहित के लिए जोड़ार तालिया बजा दीजीए आज दोपहर में सोनु बिटिया का फोन आया मेरे पास तो मैंने का बेटा मेरे को तो आना ही है कब आना है आज आना है कल आना मैं नेंद में था हूँ उस वक्त लेकिन बच्ची ने आज फिर वापस याद दिलाया मुझे और यहां आकर के ओम जी यह पता नहीं था कि राजसान के इतने मुर्दन निकलाकारों के बीच में जिनके बीच में पिछले चालीस पैंतालीस वर्षों से दास बनके जिया हूं उन्होंने आज बिश्म अपितामा बना दिये हुआ है मेरी जिन्दगी पूरी हो गई बस प्रकाश बाबु की हयाती में अब मैं मुश्किल से दसे एक मिनिट बोलूँगा आज पूरा दाइत विवाई साब को दिया हुआ है और इनका मैं बहुत बड़ा उपकार भी मानता हूं कभी मैं वापत छुका भी दूँगा ऐसी बात नहीं है मगर आज आप जिस रिदम से चल रहे हैं वो रिदम मुझे बहुत पसंद आ रही है और मैं बैटके सुन रहा हूं एक बार तालियां बजाए जो होता है दो चार बातें आप से करनी है पहली बात तो मंच की और द्यान दीजिए रहा सभी कलाकार बैठे हुए हैं कोई स्टार ऐसा नहीं है जो यहां नहीं है जब कभी भी आपका कोई बड़ा कारिक्रम हो है तो यह जो सिटिंग अरेंजमेंट लग रहा है न यह सिटिंग अरेंजमेंट मेरे खयाल से बिलकुल सही है नहीं तो प्रकाश माली आकर के बैटे तो दस जने तो उनके पीछे बैट जाएंगे और मेरी ऐसी दशा होती है क्योंकि मेरे सिंगर का अगर द्यान इदर उदर चला गया तो मैं फैल हो जाता हूँ सिंगर जो है बिलकुल look in front as a 90 degree angle और उसके आसपास में बिलकुल कहीं भी गड़बर नहीं होनी चाहिए और वो possible कब है जब ये इस तरह का decorum हो बड़ा event हो प्रकाश भई तो कम से कम ये वेवस्ता आप जरूर कराएं अगर आप चाहें तो भले आप अपनी सिटिंग थोड़ी सी आगे बढ़ा दें बहुत से monitor करा दें सब कुछ ठीक हो जाएगा मगर ये जो decorum लग रहा है सबी कलाकारों से हाज जोड़ के भिंति करता हूँ कि कम से कम ये decorum बना के रखेंगे ना तो आपके साथ में आने वाले फालतू लोग जो है उनकी भीड जो है कम हो जाएगी बिल्कुल बिल्कुल उसके मुझे मतब disturbance कम हो जाएगा नहीं तो होता क्या है कलाकार तो तरन्नुम में गाता है पीछे बैठे हुए लोग जो है ना पर मैंने देखा दूसरे दिन वो सब लाइव जाता है साथ और सारा जो हमने मेहनत की है ना वो पानी फिर जाता पूरी तरह से तो कलाकारों से मेरी विंती है कि ये डेकोरम ये अनुशासन हमारी भी आबरू बढ़ाएगा और जिसने आयोजन करवाया है ये करवाईएगा सबसे पहले तो दूसरी बात मुझे भी थोड़ा मजबूर होना पड़ रहा है बोलने को अभी शाम जी ने कुछ बात कही थी शाम जी की बात का मैं इसलिए समर्थन करता हूँ देखो शाम जी जिसके पास में जो है वो ही गाएगा मगर ये बात जरूर है कि दुनिया में हमेशा तो नहीं रहता अंधेरा और इंसान जहां से चालू करे वही से है सबेरा अभी से संकर्प ले ले कई गुनी जन कराकार है आप उनके शागीर्द बने आप उनके साथ रियाज करें आप उनकी सेवा करें आप उनका मान सम्मान करें तो आपको कुछ जीवन में कुछ न कुछ जरूर मिलेगा ये लोग भी जो है इन्होंने भी कई लोगों की सेवा करिये तब ये मिला है आज ही ये इस्टार नहीं बने है आज इन लोगों को ये शाम जी हुए ये गजंदर जी को तो विरासत में मिला हुआ है मगर बाब जी के देव लोग होने के बाद में सबसे पहली बीज की बाबा की आरती करवाई थी गजंदर से सबसे पहली और वो आरती इस बच्चे ने रोते रोते की थी वो रोना नहीं था वो उसका पिताजी की सारी की सारी शक्ती का संपरेशन इस बच्चे में उस दिन हो गया तो आज देश और दुनिया में कितना नाम कर रहें डेड़ेट दो दो मेंने से ये लोग गा रहे हैं मगर बगवान की दया है कि आवाज में कहीं किसी प्रकार का कोई फेर फार नहीं है, ये एक वर्दान है, ये जीवन शेली है, कलाकार कहीं परसनल कुछ भी हो, कैसे भी हो, वो बात भी मैं नहीं बानता, क्योंकि कलाकार बीतर से निर्मल होता है, कलाकार की जाद जो है, मैं पैटालीस सालों से इनके साथ में हूँ, और मैंने ये महसूस किया है, कि भागीदारी सब के दुख में, अभी जगदीश ने क्या बोलाता कि मैं गरीब हूँ मेरा ध्यान लकना, कलाकार इशारे से ही समझ गए, कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है भागीदारी सब के दुख में, सब के सुख के सांजी है, और विद्रोही है वी गटन के, आदत से अनुरागी है, कलाकार जितना बड़ा अनुरागी कोई नहीं होता है भागीदारी सब के दुख में, सब के सुख के सांजी है, और विद्रोही है वी गटन के, आदत से अनुरागी है, राष्ट धर्म, राष्ट धर्म और भक्ती से बढ़कर, अलग न जिनका डेरा है, और जैसा तुमको लगता वैसा गायक का सांज सवेरा है मैंने गायक को इतना समझा है अपने जीवन में, लेकिन उसके बावजुद भी, ये कुछ गुरुमुकी लोग जो गाते हैं, और बाद में दूसरे दिन जो है, वह हसी मजाक और पता नी क्या क्या करके, गरीमा के आगे जाकर के जब कारिक्रम होता है ना, तो ऐसे लोगों को दुख होता है, सबसे ज्यादा दुख तो मुझे होता है, क्योंकि मुझे फूरी रात निकालनी होती है उनके साथ में, मगर फिर भी मेरी तो कोशिस रहती है कि मैं उसको संभाल हूँ, और जीवन पर संभाला भी है उसको, मरियादा के साथ में, कारिन इसका ये है, कि य ये लोक रंजन नहीं है, अनमोल तेरा जीवन किस और जा रहा है, किस और तेरी मंजिल और किस और जा रहा है, जब तक है भेद मन में, जब तक है भेद मन में, इश्वर से तू जुदा है, और देखे जो दरपन, इस दिल में ही खुदा है, अपने अंदर भीतर जहां करके देखो कि मुझे क्या करना है कैसे करना है क्या नहीं करना है इसलिए मेरा आप सभी से निवेदन है सब कलाकारों से क्योंकि आज आपने मुझे बड़ा बना दिया लेकिन मैं तो आपका दास ही बन के रहना चाहता हूँ इससे आगे मेरा जीवन नहीं है केवल यही कहना चाहूँगा कि आज जो माली छवलाल जी और माँ चित्रलेखा जी की पावन इस्वर्ती में ये जो दूसरी बरसी मनाई जा रही है और विशेस उप्योग करके आपने तमाम कलाकारों को च्छान च्छान करके और उनका मान समान बढ़ाया है उनका यश बढ़ाया है उनकी उमर बढ़ाई है उनका होसला बढ़ाया है उनका रियास बढ़ाया है कि अब मैं आगे इससे भी ज़्यादा अच्छा करूँ जिन जिन का सम्मान हुआ है उन लोगों की समाज के प्रती जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि वो और सलिके से काम करें और अच्छे ढंग से काम करें ये मान सम्मान का तरीका है और ये हैमंद भाई, जितेंदर भाई, सुनेल भाई, परमादनिया माता जी सभी को प्रणाम करता हूँ पैसो के पीछे नहीं देखा है इनोंने अनवरत जंग से जितना शांदार कारिक्रम होना चाहिए उससे कई गुना अच्छा कारिक्रम आपने किया है इसके लिए भी आपको बहुत बहुत बदाई है किसको भूलू याद करू में क्या इतिहास गवाही देगा ये पंक्तिया मेरी कलाकार बंदुओं के लिए है जो भाई शाम जी ने कह दी थी उसका जवाब है ये किसको भूलू याद करू में क्या इतिहास गवाई ही देगा और नई पीडी के इन बच्चों को कौन गुणों की श्याही देगा राष्ट धर्म के और गुरु बक्ती के सुत्र धर्वन नीती का निर्मान करो वरना इस सनातन को लोगों कौन आगे बढ़ाने की श्याही देगा सनातन को बनाना है इस भारत की दन्य दरा पर सपन हमारे रहते हैं मगर जो सपनों को साकार करे हम उसे सनातन कहते हैं बहुत बड़ी जिम्मेदारी आज कलाकारों को दी है और भविश्य में ये लोग तो सब गुरु मुकी लोग हैं मेरे सामने जिनकों मैं राद दिन काम करता हूँ लेकिन कभी कभी मैं फस जाता हूँ हैमन भाई कभी कभी मैं फस जाता हूँ ना तो फिर मैं गुरुओं को याद करता हूँ या तो राम निवाज जी याद आते हैं मुझे उनके साथ में तो मैंने सीखा है, माई तो उन्होंने पकड़ाया मुझे माली चवरलाज जी के साथ में मैंने बहुत सफर किया है, खुब जीवन दिया और वो मुझे सुनते हुए तो क्या देखते देखते भी बहुत खुश होते थे गले लगाते थे कभी-कभी तो मुझे सो रुपे का इनाम देते थे कि ये तेरे को बहुत अच्छा भली भूत होगा तो मुझे बहुत अच्छा लगता है आज मुझे याद आता है मैं बिना किसी पुर्व भूमिका के चन्न सिंग जी भाहिसाब को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा कि उन्होंने इस दाइत्व को बहुत खुबी आपने निभाया है मंच के मिजाज में वो फन भी चाहिए और रिमजिम बरस्ती बातों का सावन भी चाहिए मंच की मुश्किलों को आसान कर सकूँ सच कहूँ तो इन श्रोताओं का आशिरुवाद भी चाहिए इनका आशिरुवाद आज आपके साथ में बना और अब अंतीम पंक्तिया मेरी परमशदे ब्रमलीन स्री रामनिवाजी राव और परमादने बाबुजी स्री माली छवरलाल जी के नाम इसलिए कहना चाहूँगा संसार में ईश्वर कोई न कोई हुनर तो सब को देता है लेकिन वो मसीहा है जिसने उस हुनर को अपनी जीवन शहली के साथ में अपना लिया है यह प्रकाशमाली बैठा हुआ है आपके सामने, क्या थे ये, अभी दस सालों के अंदर देखो तो सही आज पूरे इंदुस्तान में डंका बजा दिया राजिस्तान का, संतों की महिमा तो गाते ही गाते हैं, लेकिन देश की युवा पिड़ी को इस आदमें जिस तरिसके से आकरशित किया है न, that is a very, very, very new investigation in our country, एकदम नया प्रियोग, भक्ती के माध्यम से विलकुल नया प्रियोग करके और आपने जो है एक पीड़ी को तयार किया है, ये क्या है, ये सब जो है भक्ती का ही तो मार गये, राष्ट रहेगा, देश रहेगा, तो भक्ती रहेगी मि इन दो चीजों में सब आ जाएगा, ये दो ही चीजें हैं जो गये को आगे ले जाती है, उसके संस्कारों को बढ़ाती है, उसके कद को बढ़ाती है, उसकी मरियादा को बढ़ाती है, बाकि इदर उदर लोक रंजन के बजन कहीं चल रहे हो, तो आपको अधिकार है उसको रोकने का एक मिनिट में रोक सकते हैं क्योंकि जो कुछ भी आगे जो कुछ भी करना है वो हमको और आपको ही करना है तो रामनिवाज जी राव और स्वर्गेश्री माली चवरलाज जी गैलो जैसे लोग इस मरूध रा को सो दो सो पांच सो साल बाद में मिलते हैं ध्यान रखना ऐसे ही मिलते नहीं है ना हर दिन डिपावली के दीप जलते हैं ना हर दिन डिपावली के दीप जलते हैं ना हर दिन ना हर सीप से मोती सदा निकलते हैं और जिनका नाम लेते ही कली कली खिल जाए ऐसे चवरलाल जी तो सदियों के बाद मिलते हैं मित्रों ये साल दो साल बाद में ऐसी आत्मा हैं यहां पर आती है जो अने को लोगों को तैयार करके जाती है माली चवरलाल जी ने किन किन को तैयार किया है ये बच्ची सोनू बाई साथ जरा साब ये सुरा गाती थी और डारते तो रोने लगती थी ये मेरे आँखो दे की बात है और आज ये राजस्तान की इस्टार है देखो आप उनका आशिरवात फली भूत हुआ तब न जब तक आप बड़ों को साथ नहीं रखोगे जब तक आप जो है अपने गुरू के साथ में पूरी तरह से मान संबान नहीं रखोगे तब तक आप कुछ में नहीं सीख सकते चाहे आप कितने ही बड़े फनकार है मित्रों एक बार पुनाह माली चवरलाल जी गयलोत परमादरने गुर्दे उस्री राम निवाजी राओ आपकी जुदाईंपे अासू बहा नहीं सकते और लबा पे मोहर हैं मुसकुरा नहीं सकते नजर के जक्म तो आप देख सकते हो मगर दिलों में जो जक्म है तुम्हें बता नहीं सकते निगाहें शोक को पलकों का आसरा कैसा आज तुम अपने चेहरे को छुपा नहीं सकते क्योंकि जुदाई की आग में हम खुद जल रहे हैं ये वो आग है जिसे हम बुझा नहीं सकते बुझा नहीं सकते इस आग को एक दीपक की तरह से रोशन ही दिये तीनों ही भाईयों ने और मैं तीनों ही भाईयों को बहुत बहुत नबन करता हूँ, माता जी को नबन करता हूँ, फरमात्मा से बिंती करता हूँ को आपको ऐसी एकता मिले, ऐसा संगठन मिले, ऐसी भावना मिले, कि ये कारिकरम दिन दुना और रात चौगुना होता चला जाए, जो जो कलाकार यह हे कि ना तुम यादाना ना तुम यादाना थेंड की फ्राम्ध मास्टॉप सरय मनिन Ygor सब्सक्राइब कुछ तंबान और ते रहे होगा हॉत हार कर इस बैठ जाना टो कि भाल एक हिंदु को मैं जगाऊं और दूसरी को तुम जगाना तो आईए जागने और जगाने की बात आपके बीच में हो रही हैं मैं अगली प्रस्तूती के लिए रश्मी निशाद आये मंच को पर उर्तर प्रदेश से हैं और निशाद भगवान राम को बड़ा प्रियत थे क्योंकि उन्होंने तो भगवान को गंगा पार करवाए थी केवट के रूप में निशादों के राजा जनाने भगवान के खुब सेवा की थी आईए उसी निसाद परंपरा से रश्मी आपके बीच में आई हैं एक बार मैं माफी चाहूंगा हमारे नवरतन जी रावल साब गजंदर जी राव खुश्बू जी कुंबट निलम सिंग जी संजे पंचारिया जी रामकिसुर जी दाधीच दिलिव गविया साब आप सभी से हम पहले बार वालों को सुनेंगे इसलिए हमने पहले उन सब को गवाया है इसलिए आप सबसे थोड़ा सा समा चाहूंगा आई ये रश्मी निशाद आप सबसे दो निशाद मतलब ऐसे तो लाइप शोस काफी के अबट बहुत ज्यादा कुशच भी हूँ कि इत्ते सारे कला कारों के इत्ते सारे कला कारों के सामने मुझे गाने का मौका मिल रहा है थोड़ा सा एं so sorry बट सीरियसली बहुत ज्यादा खुश भी हूँ कि लए जिनको मैंने सुना था सरु मतलब वो शोज वगरा देखे थे फोन वगरा में बट वो मेरे सामने आज तो थांक यू सो मच इसके लिए और एक छोटी सी प्रस्तूती मैं आपके सामने लाओंगी कुछ भूल चोगो त सजादो खाए ये गुर्षने सा मेरे सरकारिया आई है मेरे सरकारिया आई है नगे कुटिया खीद हनिसी मेरे सरकारिया आई है सजादो खाए ये चली सा मेरे सरकारिया आई है अचाहूंगी आप सब लोग रीजा पीज कराए अचाहूंगी आई है मेरे सरकारिया आई है मेरे सर सूनी दुनिया से मेरे सर सूनी दुनिया से कहूं हर दम यही सब मैं मेरे सरकारिया आई है सजादो खाए ये गुए शरिता मेरे सरकारिया आई है मेरे सकतुम्OG जाए रीजान प्रवचान प्रश्तरों मेरे सकत है मेरे comprehend of the map मेरे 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 रीजा मेरेस काल owभ मेरे रीजाबम मेरे मेरे मेरेक बढ़ आई मिरी आगु देखे करे अपने बाबा को बढ़ आगु देखे करे अपने बाबा को बुई रोशन मेरे गनियां मिरे सरकार आई सजादो घर को बेशनका मिरे सरकार आई सजादो घर को बेशने साथ मिरे सरकार आई बढ़ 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 आई सजादो आई पर आई बढ़ आई बढ़ आई बिचादो पनी पर्कों को मिने सर्कार्याई सजादो घर कुबर शरी सा मेरे सर्कार्याई है सजादो घर कुबर शरी सा मेरे सर्कार्याई है मेरे सर्कार्याई है मेरे सर्कार्याई है सजादो घर कुबर शरी सा मेरे सर्कार्याई है सजादो घर कुबर शरी सा मेरे सर्कार्याई है सजादो घर कुबर शरी सा मेरे सर्कार्याई है कि अधिन के सो मज़ है कि बहुत जोड़दार तालिया वजा कर रश्मी निसाद का आप लोग स्वागत करें अरे जूतपुर के लोग स्वागत कैसे करतें कि बार तालिया वजा के बता दें आप लोग यह पत्थरों का सहर जरूर है लेकिन यहां के लोगों के दिल बड़े क वामल है और हम लोग पुरी दुनिया में हमारे खान पान की वज़े से हमारे पहनावे की वज़े से हमारी बोली की वज़े से और जोदपुर की संस्कृतिक अपनायत उसकी वज़े से पुरी दुनिया में जोदपुर को जाना जाता है एक बार मैं चांगा रश्मी निशा सुनिल जी जीतेंदर जी इन तीनों भाईयों ने मिलकर आज की जो वस्ताएं आपके बीच में रखी है इसके लिए गैलोत परिवार का एक बार जोड़दात तालिया बजा कर अपने पिता की उस इसमर्ती को किस तरह से संजो के रख सकते हैं वो आप से अच्छा कोई ने जानता तो मैं चाह DUंगा एक बार जोड़दात तालिया बजाएं आप लोग क्योंकि कभी अभी मान तो कभी स्वावी मान है पिता पर जग जिससे जानेगा वो पहचान है पिता पिता है जो कंदे पर बिठा कर मेला दिखाता है और कभी गोड़ा बनकर आपको घुमाता है मा जरूर आपको चलना सिखाती है पर पैरों पर खड़ा होना सिखाता है पिता पैरों पर खड़ा होना सिखाता है पिता तो मैं चाहूँगा एक पार हमारे पूरे गयलोत परिवार के लिए जोड़दात तालिया आप लोग बजाए और आईए अब मैं निवदन करना चाहूँगा मोहित राजी अटबड़ा चलिए नवरतन सिंग्जी रावल साब परारों जन्मत संग्र है नवरतन सिंग्जी रावल स्वागत करवादे पहले फिर सबको ही करवादो फिर दो मिनट का काम है चलिए मैं जल्दी से मुलाना चाहूँगा मंच को उपर श्री शाम जी पालिवाल आजाए मंच को उपर श्री शाम जी पालिवाल साब और स्री रमेज जी माली दोनों मंच को उपर आ जाएं दिनेज जी माली आप भी आ जाएं स्री राजू जी माली रमेज जी माली, दिनेज जी माली, राजू जी माली और शाम जी पालिबाल स्वागत करने के लिए में सरवन परियार जी, हंसराज जी गहलोत, सुनिल कच्छवा जी, अश्रवन गहलोत जी चलिए मीराज हला जी, आप से भी नियुदन गरूँगा आप भी पदाने सम्मान के लिए निलम सिंग जी आप भी पदार जाओ, हिमा का भी सम्मान बाकी न है, हो गया, ठीक है थो जल्दी आएं, खुश्पुजी कुमबट, सम्मान तो होज जाता है, प्रस्वती बाद में हो जाएगी, आ जाएगी है, खुश्पुजी कुमबट, सुनो सिसोधिया जी, पदार जाएगे जल दे, चलिए मैं, सर्वन परियार जी से, हंसराजी गहलोत, सुनिल कच्छवा जी, रॉमी जी, निर्मला गहलोत जी, अनिता गहलोत जी, जी, नेहा जी, नरंदर गहलो जी, रूपाली जी, हरिज जी और सुनिल जी, लेकराज जी, आप सभी इनका सम्मान करें, रस्मी निसाद, स्री दिलिब गवईया जी से निवेदन की वो, मैक्रोब़न पर पदार जाएगे, दिलिब गवईया जी, पुकराज जी से निवेदन की वो मंच को पर पदार है, स्वागत के लिए मैं प्रेम प्रकाजी माली, आप या जाओ, फटापट सब का सम्मान कर दो, लेकराज जी, सबको मोमेंटो, सौल, बैग, कि लाओात का सम्मान कर दो, साफिंट शुटत जी, राधिय माली, कि अधिने में दूबले पतल जरूर हैं लेकिन आवाज जब बोलती है तो कहीं विधर्मियों के छक्के छुड़ा देते हैं दिनेश माली जी उसके बाद अमर भजन गायक मौन जी जाला साब की सुकुत्री मीरा जी जाला दिनेश माली जी नागोर से प्रेम प्रकास जी माली फटा पर आगे बसा रसा प्रेम जी जन का नाम स्री नैना राम जी देवासी और अनिल जी देवड़ा आप भी आ जाएं नैना राम जी देवासी और अनिल देवड़ा जी हैं हाँ मैं दिलीब गवया जी से निवेदन करूँगा कि वो तैयारी रखें इसके बाद आपकी प्रस्तुति होगी हाँ स्रीमती नीलम सिंग जी मेरा जी जाला सोनु सिसोधिया जी खुश्बु कुंबट जी अ सब आगया आज़ो आज़ो फटापट रस्मी निसाद स्री विनोद राना जी थोड़ा जल दी करें मंच पर आज जो संगीतकार प्रस्तुति दे रहे हैं उनका भी मान सम्मान होगा थोड़ी दिर बाद में हाँ रस्मी निसाद के बाद स्रीमती नीलम सिंग जी साफे में गौंट ला रहे होने चीज़े और जंदिकी में गौंट ला रहे होने हाँ दिल मिले नी मिले लेकिन मिलते रहे है क्योंकि जिन्दगी में कुछ रिस्ते बड़े अजीब होते हैं जिन्दगी में कुछ रिस्ते बड़े अजीब होते हैं और दूर रहकर भी दिल के करीब होते हैं कुछ मिलते हैं कुछ बच्छड जाते हैं ये सब अपने अपने नसीब होते हैं स्रीमती निलम सिंग जी का सम्मान अधर आप लोग उनका करते रहें और माता है बैने आप इनका करते रहें आप इदर आजाएं निलम सिंग जी के बाद मीरा जाला जी हम देखे कटिने कैमरा चार पहुंचे गए जाटीन देखें बोटो अटीन लोगी दे तो और बैलेंस बिगड़ जा सुनू सिसोधिया जी कोसे लाओ जिलापाली से बहुत बेतरी इन प्रस्तुतियाप की रही इसके बाद नेनाराम जी देवासी विनोध नाना जी अब मीरा जी जाना पधार जाएं सोनू फोटू ले सबना सोनू कमर जी रामना पधार जाएं चले सोनू कमर जी रामना स्वागत कर रही है मीरा जाला जी का अ उदर नेनाराम जी देवासी का बाली मोटा करना साब आवे की कर बहुत जोड़दार ताले बजाएं और इतनी जोड़दार ताले बहुत बहुत धन्यवाद स्री विनोध राना जी और अब मैं निवेदन करना चाहूंगा सोनू आपसे ही खुश्बू कुमभट जी जोड़दपुर की बहुत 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 रिन भजन गाई का इनका डबल लोले जैन भक्ती में भी लावा है और सनातन धर्म में भी और कभी कभी हमारी चुट्टी कर देती एंकर भी बन जाती है अब थोड़ोग नेटाव रागो थोड़ोग छाती रात तवो दी उड़ रागो बस चले बहुत जोड़दार ताले मैं जाएं विनोद राणा जी का संबान श्री हर्ष जी माली नर्पजी देवासी स्री राहूल माली जी आजाएं जो एक मिनट में पांस साफे बान देते हैं यह रिकॉर्ड है इनका स्री नर्पजी देवासी हर्ष माली जी बालोतरा से और अमिता बच्चन से सम्मानित है मुराई मोटा भाग श्री असोग जी प्रजापती हर्ष बाबु जल्दी अशोग प्रजापती जी मंजब बढ़ारें पदम सिंग्जी राजप्रोहित श्री पदम सिंग्जी राजप्रोहित सरवडी उसके बाद हम प्रकास माली जी का गजंदर जी का संजय पंचारी जेगे इनके बाद में करेंगे अगली प्रस्तुति के बाद में सम्मान तो होगा इनकी अच्छाएं चलि ठीक है हाँ सुनील जी भाट जल्दी आजाओ थोड़ा पदम सिंग्जी राजप्रोहित जल्दी पदारें अब ममेंटू बाद में टाल टाल देदी जो बारते फटा पड़ श्री सुनील भाटी बाट भाट भी और भाट भी दोनों है जिन्दा मन्त करो दें अबार तो आप स्वालोड़ा दो प्रस्ति पत्र बाद में देदी जो की कुल देख पूराँ हाँ थोड़ा फट्ड़े तरुन प्रजापती जसोल जल्दी आजाएं नर्पजी देवासी नर्पजी देवासी सुनील जी भाटी सुनील जी भाट बस लास्ट मिनिट थार के तकली मारे गणिये पर करूं कहीं अशोग जी प्रजापत जल्दी आजाओ अशोग जी मारवन के बैती गंगा में हिनवान कर लेनों अशोग प्रजापती तरोन जी प्रजापत चलिए दिलीब गविया जी आप सब के बीच में माइक्रोफोन पर हैं जोद्पूर में मैं इनको उस्ताद का सकता हूँ संगीत के जानकार और बड़े सरल सहज सभाव के धनी बड़े गुणी वेक्ती जिनका सभी लोग लोहा मानते हैं आईये में दिलीब गवया जी से निवेदन करूंगा कि वे अपनी प्रस्तुती प्रस्तुत करें विनोद सियोल जी धौलक पर और हमारे आज के इस करकम में जिनके निर्देशन में ये पूरी मंडली लगी है सुरुज जी देवडा और हमारे खुशाल जी चौधरी नितेश जी देवडा और सचिन द्वारका जी विनोद सेवडाई जी देवडान जी देवडान जी देवडान जी देवडा हमारे खुशाल कि सुप्रतीज भजन गायक, सीनियर गायक, जुनियर गायक सभी से आजया अनुमती लेते हुए हमारे सभी के आदर्श स्वर्गेश्री मारी छवलाल जी गहलोत की पुन्यतिति निमीते ये विसाल भजन संद्य और उनकी स्मरती में ये जो एवार्ड से समानित किया जा रहा है सभी फनकार, कलाकार उन सभी को बहुत-बहुत बदई शुप कामना है समय को ध्यान में रखते हुए में अपनी हाजनी लेका रहा हूँ अपनी हाजनी एवार्ड समय को अपनी हाजनी ये समय को अपनी लेका ये ले ओ लेक ले बी लेक ले फुटनर कॉ लेऑडि ले इसे लेक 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 घंकेश कर, बैस पपस्ट लिए करें ऊजय से ओे हैं फिर बैस वेदान 24 बैस 21 को है दिल्एराह – प्रम्भ lesser दिल्एर परके जह बुझर करें दिल्एर Kindern mentor देना, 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 रे डानना, रे दार यानना, सब्सक्राण टना इाण बात है कर दो कर दो कर दो कर दो मेरो मन कहाँ आनत सुख पालवे कहाँ आनत सुख पालवे मेरो मन कहाँ आनत सुख पालवे जेते उड़ी जहाजे को पंची पुन ही जहाजे पे आवे कहाँ आनत सुख पालवे मेरो मन कहाँ आनत सुख पालवे कहाँ आनत सुख पालवे मेरो मन कहाँ आनत सुख पालवे जैसे उड़ी जहाजे को पंची जैसे उड़ी जहाजे को पंची पुन ही जहाजे पे आवे कहाँ आनत सुख पालवे मेरो मन कहाँ आनत अनल के दुख माँ आनन्त सुख पाले कहा यानन्त सुख पाले मेरो मान कहा याननत सुख पाले कमल नायन को छाड़ी महातम और देव को ध्यावे परिगंग को छाड़ी प्यातों दुर्गति को उपख नावे कहा यानन्त सुख पाले एदो बान कहा यानन्त सुख पाले कहा यानन्त कहा यानन्त जिन मधु कर अंबुजे रत चाख्यो क्यों करी करिन फन खावे क्यों करी करिन फन खावे सुन दाते प्रभु काम देनों तजि सुन दात काम आ पूर्दाजी प्रभु काम देनों तजि छेरी को ने दुहावे अनन्त कहा यान काफ धुप आदे मेरो मन कहा याननत गुदत प्रदे ले म्तंप सानी दानी दानी दा बुदत कहा याननत मेरो मन कहां अनंत सुख पावे सुर्दाजी महराज ने यह बताया है कि इस संसार में कौन सी ऐसी जगह है जहां अनंत सुख प्राप्त हो सकता है वो श्रिप मात रहे तो वो हरी चरण है कहां यानंत सुख पावे मेरो मन कहां यानंत सुख पावे जैसे उड़ी जाहाज को पंची वो नहीं जैसे उड़ी जाहाज को पंची वो नहीं जाहाज परियावे कहां यानंत सुख पावे कहां यानंत सुख पावे क्या बात है राग बजती है रंग बजता है राग बजती है रंग बजता है और संगीत का अंग अंग बजता है और जब भी गाते हैं दिलिफ गवाईया साथ तो ऐसे लगता है कि जलतरंग बज़ता है एक बार जोड़दात तालिया बजाएं और अब मैं सिर्फ ठीक है जिसादेश यजि जलतर मैंडेंड़ यजि झाल्वणार मैं बीप्ष घराइं दय ननननना दरनना, दरानना, एक दिया दिल में चलाना भी, बुजा भी देना याद करना भी, उसे रोज भुला भी देना एक दिया दिल में चलाना भी, बुजा भी देना याद करना भी, उसे रोज भुला भी देना इक दिया दिल में चलाना भी, बुजा भी दे दे कलाम अंति राव याद करना भी देना याद करना भी देना भूल जाता हूँ मैं सितं उसके भूल जाता हूँ मैं सितं उसके वो कुछ ससादगी से मिलता है दिल मगर कम किसी से मिलता है आदमे आदमे से मिलता है मिल के भी जो कभी नहीं मिलता मिल के भी जो कभी नहीं मिलता तूटकर दिल उसी से मिलता है आदमे आदमे से मिलता है आप सभी के लिए कि ये शेर आखरी रजर कर रहा हूं आज क्या बात है के फूलों का आज क्या बात है के फूलों का रंग तेरी हसी से मिलता है आदमे आदमे से मिलता है स्यावर राम चंद्र भगवान की दिलेव गविया जी से निविदन की आप मंच में बिराज है इनका मान सम्मान और बहुमान जल्दी से हो जाएं और अब मैं जिनका सम्मान बाकी उनको बुला लेता हूं जल्दी से स्री प्रकाश माली जी आजाएं मंच के उपर सम्मान के लिए तो आजाएं अब आप जाने और हिमन जी जाने चलिए चलिए मैं खुश्बु कॉमबट जी से निविदन करूँगा वापधारे गायन के लिए उसके बाद मेरा निविदन ने का प्रकाश माली जी से कि सभी की इच्छाएंगे आप एक प्रस्तोती चलूर दे सीता सीता गांधी चलिए मंच पर स्री प्रकाश माली जी आपके बीच में हैं खुश्बु कुमबट जी पहले प्रस्तोत भी देगी और फिर प्रकाश जी आपके बीच में आज की सब्संग को आगे बढ़ाएंगे कि आप अधार जान सीता जी आपका मान सम्मान गहलोत परिवार की ओर से अनिल जी देवड़ा का सम्मान बाकी है संजेप अंचारिया जी का सम्मान बाकी है उनकी प्रस्तोती भी बाकी है रामकिसुर जी दादीच और कुल्दी बोजा जी कायन चलिए खुश्बूजी कुमबट नहीं पहले आप गादें फिर प्रकास देगाएंगे शोभाजी पमार से निवेदन की भी पधार जाएं सम्मान के लिए सुभाजी पमार और कोई कलाकार यह हो और उसका नाम इदी एक बार भी मंच से उध्गोशित न हुआ हो तो कृपय करके सूचना दें आप सबका बहुत स्वागत है पुरे गहलोत परिवार की और से थोड़ा जल्दी बढ़ा रहे हैं मैं पेज़े साथ नहीं हो मैं हुआ है लगली जहार मित जहार मित एक जहार काताव बुली स्वर्ग्वासिय मरात्मा की, बुली सत्य गुरुदेव की, बुली अपने-पने मात्पिता गुरुदेव की, जहुआ आईए, क्योंकि समय भी बहुत हो चुका है, और हमें बहुत से कलाकारों को सुनना है, तो एक छोटी सी रचना, जो आज की इस कल्यों को दर्शाती है, सत्यता को दर्शाती है, वही प्रसुत कर रही हूं, जितने भी यहाँ पर माशार्दा के सुपुत्र पधारे हैं, सभी स आशरवाद आज्यानुमति रेते हैं, शी ओम आचारे जी, गजंद राव जी, शामपलिवाल जी, सबसे अनुरूत करूंगा, नहीं मेरा गाना आउश्यक्मी है, कि आप बेठें, लिए मैं चाहता हूं कि कुश्मू जब गाना शुरू कर रही है, तो मैं कटोर शब्दों का उप्योग तुम्हेंने किया नहीं कभी, जैसा सब लोग करते हैं, बिनमरता पूर्वक कह सबता हूं कि आपको बेठना चाहिए, बग्या आपकी इच्छाएं। चलिए। जैसा आदेश हुआ है, एक रचना आप सभी के बीचे प्रसित कर रहे हूं। अभी क्योंकि ऐसे वक्त पर दिया है, जब इतना सुन्दर हमारे दिलिप अंकल ने महौल बना के दिया है। उसके बाद गाना तो वैसे बनता ही नहीं है, लेकिन जैसा भी हो सभी सुनेगा। कहते हैं कि जरुरत के लोग चंद मिलते हैं, कि जरुरत के लोग चंद मिलते हैं, जब वक्त बुरा आता है, तो सब के दर्वाजे बंद मिलते हैं। कि मन्जिल तो तेरी यही थी कि वक्त लगा दिया तुने यहां आते-ाते भला क्या मिला इस मतलब की दुनिया से तुझे तेरे अपनों ने ही जला दिया तुझे जयते-जयते जब तक तेरे अपने हैं तेरी सांस चल रही है तब तक सभी अपने हैं इसलिए क्या कहा तूने जो कमाया है तूने जो कमाया है दूसरा ही खाएगा खाली हात आया है खाली हात जाएगा तूने जो गमाया है खाली हात चाएगा खाली हात आया है खाली हात चाएगा बीड है कयामत की और हम के लिए और हम अकेले हैं और हम अकेले हैं और हम की राहों में रंजो मर्की दीरे हैं रंद की की राहों में रंजो गमाया अकष्ट याँ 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 जब तलक ये सासी है जब तलक ये सासी है तब तलक ही रिष्टा है जिस घड़ी ये सास तोटी सास जब तेरी तोटी रिष्टी छूप जाएंगे आईने के सो तुकडे करके हमने देखे हैं एक में भी तन हाते सो में भी अपेले एक में भी तन हाते सो में भी ठकीले है जब तोट हमें आरी बार के देखे है जैड़ी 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 कि यहां में कोई किसी का साथ नहीं देगता जब तक आपका स्वार्थ सामने वाले से जुड़ा है तब तक वो आपके साथ ही है जैसे ही स्वार्थ छूटा स्वार्थ तूटा जब सामने वाले को पता चला कि आपसे अब कोई स्वार्थ नहीं रहा वहीं पर वो रिष्टा खत्म यह सच्चा ही है और कहा क्या तो मैंने समके चक्थमों पर रखा हर समी मरे हम तो मैंने समके चक्थमों पर रखा हर समी मरे हम बाद मरने के तुझको बाद मरने के तुझको कोई रखना पाएगा बाद मरने के तुझको कोई रखना पाएगा आज चवर जी माली कि याद में ये जो इतना सुन्दर आयजन हुआ है उनके परिवार के लिए चाहूंगी बहुत सुन्दर तालियों के साथ में आशुर्वा दें जो अपने मात पिता को याद करते हुए आज उन्हें श्रधांजली दे रहे हैं और यह अंतिम पंक्तियां जीते जीतो मायामी रामे नामे को भूला जीते जीतो मायामी रामे नामे को भूला जीते जीतो मायामी रामे नामे को भूला मौत का समी आया तो मौत का समी आया तो राम याद आएगा तूनी जो कमाया है तूनी जो कमाया है दूसरा ही खाएगा खाली हात आया है खाली हात चाएगा हाली हाथ आया है, हाली हाथ चलिगा भुली अपने-पने मात पिता गुरुदेवे की चहुँ चलिक बहुत बहुत धन्यवाद, खुश्पु कुमपट जी का एक बार तालिया बजा कर सब लोग धन्यवाद करें स्री केके आचारे जी, आपका भी बहुत स्वागत हैं, काफी देर से बिराज हैं, एक बार इनके लिए भी जोड़दात तालिया बजाएं केके आचारे जी, बहुत अच्छे कलाकारों के प्रेमी हैं, आईए अब हमारे राजस्तान के प्रकाश को मैं आप सब के बेच में रखने जा रहा हूं, कि तुमारे होने से किस-किस को आस क्या-क्या है, तुमारे होने से किस-किस को आस क्या-क्या है, और तुमारी आमसी बातों में खास क्या-क्या है, तुमारी आमसी बातों में खास क्या-क्या है, और ये तुमने सिखाया हैं हमको अपने होने से, ये तुमने सिखाया हैं हमें अपने होने से वो कोई भी हो इंसा के पास क्या क्या है वो कोई भी हो इंसा के पास क्या क्या है आईए स्री प्रकाश माली जी बुलि सत्वरुदेव महराज दूसरी वर्षगांट के उप्रक्ष में आज की इस ससंग में हम सभी के परमादर निया वाज़ा वो माज़प्री जी विचर्णों में पुनाम करते हैं गिलिप सब बैठे हैं सभी पुराने और नए संगी से जुड़े हुए लोग परिवार का भाव लेकर यहां आए हैं मुझे लगता है कि यहां पर एक भी वेक्टी ऐसा नहीं बैठा जिसको छमरजी का इसपर्ष नहीं हुआ इसपर्ष मन का यदि हो तो बहुत बहुत लंबा और बहुत समय तक याद रहता है तन के इसपर्ष को हम कुछ समय बाद में भूल जाते हैं दिनेश माली बैठे हैं तो मुझे याद है कि दिनेश माली आज जो भी अपने जीवन में अपने परिवार को चलाते हैं जैसा भी इनका काम है जो भी आपका नाम है उसके मूल में बाद साब चाहँर जी की प्रेर ना रही है सोनु जोशी बैठी है बहुत साल बाद भी मिली है निलम जी बैठे है मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूँ क्योंकि ये शुरुआत जो है 1998 में उससे पहले जिनकी हुई वो सारे लोग तो भिद्यमान है रम्यवाजी है नहीं लेकिन 1998 से मैं उनसे परिचित था क्योंकि मैं उनके घर रहता था बहुत सारी चीजें उन्होंने हमको सिखाए एक चीज जो मुझे उन्होंने सिखाए आप सब लोगोंने संगीत के संबंदित या वो जिक्र की होंगे जो आपके गायन के या मंच के अनुबह होए मेरा एक अनुबह हो यह रहा कि उन्होंने शुरू से पहले दिन वो अपने साथ में टिफिन रखते थे मैं लोग घर से निकलते थे तो उनके बेग में चाहे उसमें दो रोटी होती थी माँ बैठी है और ये शेटो भाई और सभी लोग एमन भाई सभी लोग बैठ रहे हैं और उन्होंने कहा कि आप गायन करो परन्तु गायन के पश्चात आप सोने से पहले कुछ खा के सोओ ये मेरी तुमको एक सला है उस दिन से उस सला को हमने माना तो बेठ सारे लकलागार जो है पेट से बिमार हो जाते हैं लेकिन मुझे ये उनका दिया हुआ ये बरदान रहा फिर मैंने सब को इसे खाया ये बात तो आज लगबग लगबग जितनी भी हाइवे पर होटले खुली रहती है वहाँ पर सुबह चार बज़े सभी कला कर भोजन करते हुए आपको मिलते हैं एक परंपरा कायम हो कि कहना का भाव कि वेक्ति वेक्ति उमर से बड़ा नहीं होता वाइसाब लेक्ति जो अनुभव से बड़ा उतार उनका एक कटू अनुभव रहा उनके जिवन में और उस अनुभव को उन्होंने आत्मसाथ किया फिर अपने जो अनुज लोग छे उनको सब को इनुभव बताया कि गाना बजाना अलग विश्चे हो गया लेकिन आप अपने दिन चरिया में इस सीज को शामिल करते हैं चमर जी के बहुत सारे हीरे हैं लेकिन उसमें सोनु कमर रावना आज राजसान के लोग संगीत का एक चमकता ऐसा सितारा है जिसकी धाग जो यहां से लगा कि जैपूर तक बड़े-बड़े फिल्मकार जो इसको मानते हैं यह हम सभी लोग एक गौरव का विश्चे है और उनका सतत आश्रवाद तुम्हारे जीवन पर बरसता है इसनी सु रही है मेरी आप सभी से गुजारिश है कि और किसी के लिए ताली बजाएं ना बजाएं लेकिन बाईसा के लिए बजातों मैं अब कंफ्यूस हों कि मुझे इस समझ क्या गाना है परन्तु मैं गुरुवानी है आप लोगों को सुनाता हूं और उसके बाद में फिर अंतिन दोर में इसकारिकम को चलेगा यो पाजा चलो सुनुन का सूती होती तो सथ सहज में मारी है लिए जागे तो जदन कुएं फेली सुना देते हैं एक बार दोना हाथ अगो उठा कर सभी लोग बोल दें बोलियो सद्ध गुरुदीब महाराजी की तो नो को मन से निवेदन करता हूं यहाजरी शुरूप बंच बहाएं जाग अपने को परिक्षा थोड़ी देनी कोई नूमर थोड़ी आने नूमर दे दिया जाओं जागों जद एक इली मारी हेली रोई रोई रुदन करे मारी हेली रे चालो संतों रे दे सूती हो तीरे सत सेज में मारी हेली जागे तुझत न करे सूती होती दोसत सेज में मारी हेली जागे तुझत न करे सूती होती दोसत सेज में मारी हेली जागे तुझत न करे जद जागों जद एक इली मारी हेली जद जागों जद जद चालो संतों रे दे महली बाग पिया जी बिना महरो पिया जी बिना दे महरो ताण पड़े मरहेली जड़ बिना मची आमरे ओ पिया जी बिना आम हरो जड़ पड़े मरहेली जड़ बिना मची आमरे कोई तो बतावो महाले शामनी मरहिली कोई तो बतावो महाले शामनी मरहिली रंग भरे रास अमे मरी है ओ हलो प्या जी दे अलो गोरे अजना लागो शब्ताने वालो में स्मारी दीरे ओ लागो घजनो ने वालो में श्मारी दीरे चालो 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 प्या जीदे दे छोड्यों पिहार छोड्यों सासेरों मरहेली छोड्य दियो रंग भरो दे छोड्यों पिहार छोड्यों सासेरों मरहेली छोड्य दियो रंग भरो दे अरो पेरन पिताम्बर पेरिया मरहेली पेरन पिताम्बर पेरिया मरहेली छिर्पर भाग भुडा वेश मरी है सिर्पर भाग भुडा सिर्पर भाग भुडा वेश मरी है चालो संतों दे जो विरख तो जाता है उसके लिए दुनिया का मत्र में छोड्यों पीहर छोड्यों सासरों यह जो प्रिये जन थे उनको भी छोड़ा और संसार के जो रिती रिवास थे संसार एक जो बंदन थे उनको भी छोड़ा और जिस समय भगवे के आगोश में भगवे के वेश में आ गए तो फिर सिर्फ और सिर्फ वही दिखाए दिया जिसके लिए हम चले थी भाव है भक्त के एक दशा है और उस दशा तक पहुंचते पहुंचते जीवन खब जाता है लेकिन जब वो दशा किसी को भागिशाले को मिल जाए वो इस्तती तो उसके लिए वो करोड सोरियों की रोशनी के बराबर है और बनाना जी महराज इसे बार को अपने अनुसार खेते हैं धराग गन बिच धराग गन बिच चालेणों मरहेली नहीं भवन रोपर पिच मबाट रे धाट पी मरहेली बिच मबाट रे धाट पी मरहेली बिच मबाट रे धाट पी मरहेली एडू दीवाना वालो देश मरी हे एड़े दीवाना वालो देश मरी हे ओ अलक आजी रे एए लागो भजनों मालों को दुमानी हे लागो भजनों मालों देश मरी हे चालो पिया जीरे दे बजन के अंतिम में ये योग है अम सामानी लोगों के समझ से बाहर का विशे है क्योंकि वहां तक अनुभूती को ओम जी वाज़ाब ध्यान देना थोड़ा बनशी वावल जी अनुभूती को अनुभूती से जहना किसकता है अनुभूती को जानने का और कोई विकल्प नहीं है उसका सबस्ट्यूट नहीं है मुझमें आपने जो अनुबव किया वो किसी नगागी साब मेरे पेर के लगी तो जब तक आपके खुद के चोटनी आए तब तक दर्द कैसा वह आपको बता नहीं है मारवड YOUNG कहते हैं मैं इन आंगलीर लगे मिन आंगलीरों कोई धी नहीं इसको पीड़ा ह्यों से को लगी शन्तों ने वहां पहूंच कर कहा कि वहां पर क्या है is जो लोग जहां पहूंच हैं वहां पर पहूंच कर परंत में नहीं उगे नहीं आच में मारी हेली करोड़ भाण पर दे जहां पर सुर्या सोता ही ने अभी आप नहीं सुना ओगा कि चंद्रयान पर हमारा जो चंद्रयान गया है वो 14 दिन के लिए सोगेगा तो लोगों ने सुजा कि यार टेकनिकल आध बात है क्या सोगेगा बाद में वेक्या निक लोगों ने इसपरश्ट किया कि वहां पर 14 दिन की रात होती है चौदा दिन का दिन होता है तो जो हमारा जंद्रियान है उसके उपर जो सोलर लगे हुए है वो चौदा दिन में चार्ज होगा लेकिन चौदा दिन में दिरी-दिरी वो डिश्चार्ज हो जाएगा तो सो जाएगा लेकिन संतों ने अपने दश्विद्वार पर जब योग साधरा से वह जहाँ पर उन्होंने उस ध्यान को किंदृत किया है तो वहाँ की जो रोश्टि उन्होंने महसूस की उसी बात को पनाना जी महाराज जब भजन में क्ले दिया कैसे नहीं उगे जहां पर हमेशा सूर्य उदेवना अस्तनी होता न तो अस्त होता है न उगता है एक इस्तती में श्थित प्रग्य में प्रग्या इस्तिते और सीगो नहीं उगे नहीं आध में मरहेली करोडभान पर उदे ओपना नाक्त उणे देशिरा मरहेली बना नाको उणों देशिरा मरहेली बार बारे आ देशितारी है पार बार आ देश मरी चालो संतोरे दे लागो भजनों वालो खोड मरी है लागो भजनों वालो खोड मरी है ओ लागो शब्दों वालो ने मरी है दे चालो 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 संतोरे देश देश पुलिस सत्त गुरुदीव महाराजी की कटे ने थोड़ा क्योंकि जब नमकी नोर ऐसे आखों को सुहाने वाले चीजे दिखाई देता है तो वेक्ति खंडर नहीं देखता लेकिन जो खंडर में जो तपस्या है जो वहां पर बलिदान ने मित्रों कंगोर में नहीं थो सकता मुझे ऐसा लगता है कि चमकदार में चीज़ से हैं कभी पुराणी हो जाएगी लेकिन एक दिन सभी चमकदार चीज़ों को उस खंडर तक कहूंगा कि सभी को गवाएं आप और हम तो बस परिवार के लोग हैं आना ही रहेगा आना ही रहेगा आएंगे करेंगे और ये परंपरा जो चमर जी ने करी शुड़ू इसको उनके ना शरीर के होने के बाद में भी सदियों तक उस परंपरा को कायम रखने का हमारा निश्च करेंगे और मुस्पत पर चलते रहेंगे आप सभी को प्रणाम नमस्ति हैं जैस्त्रीरम चलिए प्रकाश जी का एक पर जोड़दा तालिया बजा कर आप लोग धन्यवाद करें है अलागि नौनत काद नावा सवेरा होता है नावा अस्त होता है लेकिन मैं इने विदन करना चाहूँगा कि लोग हो गया सवेरा पल के मसल के देखो और मंजिल सामने बाहर निकल के देखो और सागर उतावला है नदिया समेटने अपनी आगोश में सागर उदावला है नदिया समेटनी आप ही आगोश में अरे कुछ हम मचल के देखें अरे कुछ तुम मचल के देखो एक बार जोरदात तालिया मजाकर आप लोग बंदन करें अब मैं स्री गजंदर जी राव से निवेदन करना चौँगा पधार जाएं भगवत जी सेन भगवती प्रसाद जी सेन चले फिर निलम सिंग जी से निवेदन करूँगा आप अधार जाएं इसके बाद में इनकी प्रस्तुति के बाद में और फिर हमास योल फिर संजय पंचारिया जी अब ये चार क्रम आपके विच में हाँ सभी से निवेदन थोड़ी दिर ओवर भी राजे हलो लिजी पादर में बड़ भाई साब गजंदर जी राव और बिराजे सभी भक्तिजनों से भगवती परसाथ सेनका शादर पणाम करतवे एक रिचना परसुत कराओं बोलो सत्त गुरु दे आले की बोलो अपने अपनी माद पिता गुरु देव की जै हो जै हो गुरु पिता करते हो हे रा अधने गुर्दे ओम जी आचारे से अगेल तुए मनवा भजी तू रामी भजी निकरी करी मन में सोची बार बार नहीं आवसी दिरा मिन खजा मा रारी मौन इसे जैसे मुझे अभ्यास एक रितना पुशुद गराऊं ए अरि माट केड़ों मट को घड़ियों एकुमारी मान ब्याद माट केड़ों मट को घड़ियों एकुमारी माट केड़ों मट को घड़ियों एकुमारी मान ब्याद माट केड़ों मट को घड़ियों एकुमारी मान ब्याद अरे भुलों मथी ये लारे की वार कोन भी भुलों मथी ये लारे की वार आयोडों अवसर भुलों जह मती अथे अब नो नो मिना रियोगर परी माई ओन दी नो नो मिना रियोगर परी माई अरे उंडे माते जूली जयों अरे नव नव मिना रियोगर परी माई ओन भी नो नो मिना रियोगर परी माई अभी उंडे माते जूली जयों एक कोल बचन सू यो हरी सूया औन भी कोल बचन सू यो हरी सूया हरी बाई अरे आई ने भूली जह गयों ये हो क्या बाते विनोग भाई ओन भी नखों सिकोर भाई तरिया रिय बना अरे सूरत साइबो जोखी जह गड़ी बी नखों सिकोर भाई तरिया रिय बना अरे सूरत साइबो जोखी जह लिखी भी अनोधनरा भरिय अरे बंदार मोन भी अनोधनरा भरिय अरे बंदार अरे उमर साइबो जोखी जह लिखी अच्छे अरे बोदार अरे बुदुदुदुदुद्स अरे बंदार आनोधनरा भरिय अनोधनरा भर नंटी साइबो जोखी जोखी आर जिन में लागी इंदर जड़ी और अरथ बेवे बालोई मास और भी अरथ बेवे बालोई मास अब इंदर वाली रे एक जिजे खड़ी मत केड़ों मत को जड़ी और एकुमार मौनदी मत केड़ों मत को जड़ी आरे कुमार अब इखाया धारी शाची जहे खड़ी अरे हरी रा बंदा ताई बने सीधार अनदी हरी रा बंदा रामने सीधार अयोजो अवसर भूले ले मती अभी बूल्या खाती बगसाधी घरियां को नदी बोल्या खाती बगसाधी घरियां ये संगत साथी साथा जी फली अब इखाया धारी रे शाची जहे खड़ी इखाया धारी रे शाची जहे खड़ी इखाया धारी रे शाची रे गड़ी एक बार चाहता हूँ सभी जेभोस करें बोली अपने अपने मात पिता गुरुदेवक्ती जै हो सभी वक्तों की जैए हो सभी वक्तों की जैए झाल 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 पार बाद बाद रन्यवाद बगोति प्रसाद जी सेन मैं हिमाजी शीयों से नविजन करूंगा कि वो मैंच को परपद हर जाएं और साउंड ओपरेटर सुभम जी से निवेदन करूँगा वो भी मंच को पर पदार है सुभम जी और एक प्रभू एम्प्लिफायर प्रभू एम्प्लिफायर से जो भी सज्जन है वो भी पदार है मंच को उपर हिमा जी सियोल आपके बिच में प्रसुद देने के लिए हाजिर है भाउक्सा प्रभू एम्प्लिफायर से भाउक्सा पदार है मंच को पर और साउंड ओपरेटर सुभम जी प्रभू एम्प्लिफायर से भाउक्सा आजाएं जल दे से आज वाग्या देशाएं यह पूरा करिका मरुदर फिल्म्स और SMS वीडियो स्री उम्प्रकाजी देवडा और उनकी पुरी टीम के द्वारा लाइव टेलिकस्ट किया जा रहा है जिसे कभी भी आप अपने मोबैल के माध्यम से देख सकते हो कि मैंने कैसे भजन गाए मैंने जैकार बोली या ना बोली मैं बातें कर रहा था या भजन सुन रहा था प्रावा चलिए अरु हेमा जी स्योल आप सब के बीच में प्रसुदी देने जा रही है हलो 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 है एक बार हिमाजी के लिए जोड़ा ताले जितने लोग बैठें कम से आप तो ताली बजाके हैं इनका स्वागत करें हलो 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 हुलो मीरा के शाम की हलो हुल हुल मी राजन मी मेड़ी ते वरजन परणा दीच जितो हो नाम भजन परिताप सूँ असकल स्विष्टि स्रिवो सकलस्त्री इश्ट्री सिरी माणी जगत्य में सारा जानी आगे भई रयने की भेरी बागा जाहां मेठ कुराणी सांवरियों जातू कर गयों में क्या करूँ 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 सांवरियों जाते शोक कर गयों में क्या करूँ सांवरियों जातू कर गयों बिल्डी बिल्डी ओरी पाचलेडी पाजु बंदी नगीना बिल्डी बिल्डी ओरी पाचलेडी पाजु बंदी नगीना अंगी यांगी केची तूटन लादी आवती अंगी पाची नगी पाची नगीना बिल्डी ओर जाचु तरिकलों मेशा करूँ घर का घर सा घर से निकली सुर्ची अरजी मुए कीना अंगी का घर का घर से निकली सुर्ची अरजी मुए कीना जंदा आवन की कुझ गली यनी में जंदा आवन की कुझ गली यनी में ओ आवती शा मेशा लोला मुथ्सा बर्यो जा दूं आवन्सी बालो जा दूं नरिकर och में क्या करूँ मुथ्सा बर्यो जा दूं नरिकर och में क्या करूँ मेरी तो चोडी उन्दे पुरी चोडियो चोडी दिनार की सारा मेरी तो चोडी उन्दे पुरी चोडियो ए चोडी दिनार की सारा मेरा के नभू किरिकर ना करी मीरा के प्नाबू किरिकर ना करी ओ अप्विने रंगि में नंगिडारा ओसा बरियो जादू अपनसी बालो जादू करिकरो में चाकरो ओसा बरियो जादू करी-करो में क्या करूँ ओ मैं क्या करूँ सकी, मैं क्या करूँ ओ साबरियो जादू, बंसी बाला जादू ओ साबरियो जादू, बंसी बाला जादू, बंसी बाला जादू ओ लो मेरा केशाम की पाला जादू हलो मंच के सिद्धा सिरी जनन सिंगी रागपुरेट मंच पर पदारे नई भई इकना तो मुझे बोलना नहीं आता हलो कि उन्हों डुलक विवाज को लए तो हलो स्रीमान हमारे नाउसर चंदन सिंगी राजपुरे जहां कई भी हो मैं उसे निवेदन करूंगी प्लीज आप जल्दी सिंद्धी मंच में आएं और माइक्रोफोन से मंच संबाले और लिजी एक भजन और हमारे हम्ड़ाजिश्टे जाम जरों के बेटिके वरी सबीका मुझी राले जैसी जिनिकी चाकरी प्रभु वेसा ही फलिदे वेसा ही फलिदे हूँ तावंड वोले भैया दोले खोल दो अत्मारी जेली थोड़ो रामजी ने भजिले अत्मारी जेली थोड़ो रामजी ने भजिले ओ दुनियारी जेली मीटो बोल्या से भरमगात खुली जाय गरी गरी दोल्या से भरमगात खुली चाय गरी गरी डोल्या से आत्मारी जेली थोड़ो रामजी ने भजिले अत्मारी जेली थोड़ो रामजी ने भजिले ओ दुनियारी जेली जीटो बोल्या से दुनियारी जेली जेली जीटो बोल्या से भरमगात खुली जाय गरी गरी दोल्या से आदर भाव तुना चुबाटा दूरत पूरत करिले खाजी आदर भाव तुना चुबाटा दू चुबाटा दूरत पूरत करिले खाजी अधाश्मन जुक जाम अपने आगे नई करिया करिले खाजी इश अमरत बन जाए साच बोल्यादे इश अमरत बन जाए साच बोल्यादे इश अमरत बन जाए साच बोल्यादे इश अमरत साच बोल्ляется खेथी खातर बाड़ी करी या बाड़ी खेथी में खावेजी खेथी खातर बाड़ी करी बाड़ी खेथी में खावेजी परहता कोई चीच मंगावो बाकदी पूरी रावेजी खेथी खेथी में खावेजी खेथी में खावेजी मिंत्र होईने करो मिंत्र दा मिंत्र पड़ोते चाखोजी मिंत्र होईने करो मिंत्र दा मिंत्र पड़ोते चाखोजी जे मिंत्र में अमगुणी में तो मरिदे भी कर राखोजी दुनिया हसेली पर दोखो जाजे दुनिया हसेली पर दोखो जाजे पर्मकात पुन जार गर गर जो जाजे पर्मकात पुन जार गर गर जो जाजे पर्मकात पुन जाजे पर्मकात पुन जार गर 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 जो जाजे पर्मकात पुन जार गर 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 जो जाजे दुनिया हसे जाजे करी करी दो जाते और यह थी हमारे बीच में हमारे जोत्पुर की बहुत ही वहतरिन गाएका है मलत्ता जी वैसन में साउंगे एक वार जिसमें भी हमारे स्रोता गणिहां भी राजवान हैं मलत्ता के लिए एक बार जोड़ जोड़ ताले सावली सूरत पे मूहन दिल दिवारं आहो गयां सावली सूरत पे मूहन दिल दिवार आहो गयां दिल दिवार नाहो गयां दिल दिवार नाहो गयां सावली सुरत पे मूहन दिल दिवार नाहो गयां मेरा दिल दिवाना हो गया सावडी आपनी सावडी सूरत पे को सावडी सूरत पे को गया से दिवाना हो काम्ति जेए वारे घर्टी ची पुझना है उन्हा वकल बढ़ा हुआ वाई यूदी खाले भी हो रहा है वकल बढ़ा हुआ वकल बढ़ा हुआ या बादे ये बाद परीक तो तेरे पेले मोटी दूसरी काजे लगा परीक तो तेरे पेले मोटी दूसरी काजे लगा परीक तो तेरे पेले मोटी दूसरी काजे लगा परीक तो तेरे पेले मोटी दूसरी दूसरी काजे लेगा तेरे दूसरी काजे लगा मुझा बाइब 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 इन के लिए दो पंक्या कदर जाए आल दीवाने दीवानों को राखर चाए कदर जाए ओ शाब निरी कदर जाए कदर जाए कदर जाए कदर जाए कदर जाए अजान तुमी देने इलकी तुर दीने दुखाना सर्षे कर सकता है तुमी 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 तुम्य तुमार लुखाना इलकी मुखाना सर्षे भी तुमी तुमार दुख्यों थुखाना दूसरे में दिये लगे आई एक तो मेरे हाथ चाती दूसरे में दिये लगे दूसरे में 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 ओगया दिदिवाना, ओगया निक्रा, तिल नम्हाना, ओगया सामरी, सामरी, सामरी सुनते में पोन, दिदिवाना, ओगया ओगया सामरी, सुनते में पोन, दिदिवाना, ओगया अरे एक दू तेरे होटे मतले, तू से रहे लाले अरे एक दोजे लादे, दूसरे रूप मड़े खड़िए एपे रम बेड़ खार लग कर दो फिर जाहिए दिल दिवारा हो गया मेरा दिल दिवारा हो गया तो इसा मेरी सुरत पे पो गया दिल दिवारा हो गया सामीरे सुरत पे पो गया दिल दिवारा हो गया सामीरे सुरत पे पो गया दिल दिवारा हो गया ओ अरिर मेरी चार है राजा, दीर मेरी पूर पार है राजा अरिर मेरी चार है राजा, दीर मेरी पूर पार है रहना पूरा तुझ से दूर है रहना पूरा तुझ से दूर है अरिर मेरी चार है राजा, दीर मेरी चार है दिन दिवा ना पू गया, सावली सूरत में मूरी चार है बुरी खाटू नरिगे राजा अरिर मेरी चार है अरिर मेरी चार है झाल